Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for competitive examinations and I am Piyush. तो आज की क्लास में हम कवर करने वाले हैं 100 most important one word substitution जो कि आपके आने वाले एग्जामिनेशन, चाहे आपका SSC chsl का आपको पता है एग्जामिनेशन होने वाला है अभी आपका, देन सीपीओ का एग्जामिनेशन हो गया, इसके अलावा आपका अभी स्टेनोग्राफर का एग्जामिनेशन होने वाला है, सीजीएल टीयर 2 हो गया। तो ये सारे के सारे एग्जामिनेशन के लिए आपके ये जो वन वर्ड होंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे आपको, और सारे के सारे वन वर्ड आपको क्लास के क्लास में ही याद करने हैं। आपको मैं सारी की सारी चीज़ें जो है कहीं ना कहीं से कोई सेंटेंस या फिर सिचुएशन से रिलेट करके बताऊंगा और आपको वो सारे सेंटेंस आई होप कि जितने ही वन वर्ड हैं वो उसमें ही याद हो जाएंगे, ठीक है ना। और जैसा कि हमने इसका जो, अ, इससे पहले मैंने आपको 100 idioms कवर करवाए थे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, तो आई होप कि आपने वो क्लास कर ली होगी। अगर आपने वो अभी तक नहीं किया तो वो जाकर के आप एक बार कर लेना, ठीक है ना। यहाँ पर हम बहुत ही टाइम सेविंग मैनर में जो है चीज़ों कवर कर रहे होंगे, ठीक है ना। एंड इसके अलावा क्या बात है भाई, ये जो वन वर्ड होने वाले हैं आपके लिए जो सबसे ज़्यादा रिपीट हुए हैं अभी तक, ठीक है ना, कम से कम 8 से 9 बार पूछे गए हैं या फिर आपके 4 से 5 बार पूछे गए, रिपीट बहुत बार हुए हैं, ठीक है ना। तो वो सारे के सारे इडियम हम यहाँ पर करेंगे और उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट भी करेंगे जो आने के चांसेस हैं, ठीक है ना, जो आपके एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। वैसे आपके वन वर्ड जो है काफ़ी ज़्यादा रिपीट ही हो रहे हैं। खैर अब इस सेशन को शुरू करेंगे। और हाँ, एक बात और, यहाँ पर मैं आपको स्टार्टिंग में थोड़े से ईजी ईजी दिखाऊंगा, ईजी ईजी हम यहाँ पर देख रहे होंगे। इसके अलावा फिर मैं आपको क्या करूँगा, जिससे कि आप यहाँ पर क्या कंफर्टेबल हो जाओ इस सेशन में, फिर हम जो है सारी की सारी चीज़ों को यहीं पर याद कर रहे होंगे, ठीक है ना, आगे की। तो सबसे पहले अपने पास आ जाता है, ये देखो भाई, सबसे पहले अपने, अ, फर्स्ट वाले, अ, वन वर्ड पर आते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास में कैलीग्राफी, ठीक है ना। कैलीग्राफी का मतलब क्या होता है, beautiful handwriting that you do with a special pen या फिर ब्रश। आपने देखा कई सारे लोग क्या करते हैं ना, जैसे आपका एक लेटर ए है, ठीक है ना, लेटर ए को मैंने ऐसे लिख भी, ऐसे भी लिख दिया, या फिर मैं आपका ऐसे भी लिख देता हूँ ए को, फिर कोई आया फिर उसने शेडिंग कर दी एक साइड की और फिर ए को ऐसे लिख दिया, ठीक है ना। तो ये इस तरीके की जो आपकी हैंडराइटिंग होती है जो कि स्पेशल पेन या फिर ब्रश की हेल्प से करी जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं, कैलीग्राफी बोलते हैं, ठीक है ना। सबको क्लियर हो गया होगा, जो कि एक बहुत ही सुंदर, बहुत देखने में बहुत ही सुंदर लगती है ना, अलग अलग टाइप की यहाँ पर राइटिंग होती है, तो उसको हम बोलते हैं कैलीग्राफी। ऑलराइट, अब अपने अगले वाले वन वर्ड पर आते हैं। तो अथीस्ट है, ठीक है ना। अब देखो अथीस्ट का मतलब क्या होता है, एक पर्सन जो कि गॉड में बिलीव नहीं करता, यानी कि वो क्या बोलता है भाई, गॉड नहीं है, या फिर अगर मैं हिंदी में बोलना चाहूँ तो नास्तिक बोलते हैं, ठीक है ना। तो अथीस्ट में क्या है भाई, अथीस्ट, ठीक है ना। मैंने क्या बोला, ए लगा दिया थीस्ट में अगर, तो इसका मतलब क्या हो गया, वो गॉड में बिलीव नहीं रखता है, ठीक है ना। लेकिन मैंने बोला अगर वो गॉड में बिलीव रखता है तो क्या हो जाएगा भाई, थीस्ट हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, थीस्ट हो जाएगा। क्लियर है। अगले वाले वन वर्ड पे आते हैं और ये देखो अपने पास में क्या है, अरिस्टोक्रेसी। अरिस्टोक्रेसी का मतलब क्या होता है, the rule by nobles, government by high person of highest social order, ठीक है ना। तो अरिस्टोक्रेसी का अगर मैं हिंदी में बोलना चाहूँ तो होता ही आपका सामंतवाद, ठीक है ना। Now if I explain it in English, तो aristocracy refers to the, the government by the person of the highest social order, which means that a person who is, let's say in any country some persons are on the high level, ठीक है ना, और high social order. Let's say मैंने क्या बोला, इंडिया में अगर, uh, मैं मुकेश अंबानी की बात करूं, ठीक है ना, मुकेश अंबानी हो गए या फिर कुछ नोबल्स हो गए, तो उन लोगों के अकॉर्डिंगली जो है गवर्नमेंट अगर चलने लग जाए तो उसको हम क्या बोल देंगे भाई, एरिस्टोक्रेसी है, ठीक है ना। यहाँ पर जो है जो पर्सन हाईएस्ट सोशल ऑर्डर में है वही बैठ करके जो है गवर्नमेंट को चला रहा है, ठीक है ना। तो उसको हम क्या बोलते हैं, एरिस्टोक्रेसी, यानी कि जो एरिस्टोक्रेट्स होते हैं वो मिलकर के क्या करने लगे, गवर्नमेंट को चलाने लगे, ठीक है ना। किन कौन लोग चलाने लगे भाई, एरिस्टोक्रेट्स, ठीक है ना। अगले वाले वन वर्ड, वन वर्ड पर आते हैं भाई।
ये देखो अपने सामने अल्ट्रुइस्ट, ठीक है ना। अल्ट्रुइस्ट का मतलब क्या होता है, someone who makes charitable donations intended to increase human wellbeing, ठीक है ना। आप देखो अल्ट्रुइस्ट जो होता है ना, उसका मतलब क्या हो गया, कोई क्या करे अपने लेट से उसने कई सारे डोनेशंस कर दिया और उससे और वो डोनेशन किसके लिए हो, जो ह्यूमन वेलबींग है, ठीक है ना, ह्यूमंस की हेल्प करने के लिए हो। जैसे कि आपने देखा हो कई सारे एनजीओज होते हैं, उनमें जो पर्सन आपका रेगुलरली डोनेट वगैरह करता है उसको हम क्या बोलते हैं, अल्ट्रुइस्ट बोलते हैं, ठीक है ना। फिर आपका एक आता है फिलांथ्रोपिस्ट, ठीक है ना। क्या आता है आपका एक फिलांथ्रोपिस्ट आता है। अब देखो फिलांथ्रोपिस्ट और अल्ट्रुइस्ट के बीच में एक छोटा सा अंतर होता है। जैसे अगर मैंने फिलांथ्रोपिस्ट बोल दिया तो फिलांथ्रोपिस्ट में ये पैसे तो देता ही देता है, लेकिन ये ना खुद भी जाकर के लोगों की हेल्प करता है, ठीक है ना। वन हु हेल्प्स पीपल, ठीक है ना, वन हु हेल्प्स, इसका मतलब क्या हो जाएगा, हेल्प्स पीपल, यानी कि ये लोगों की जाकर के मदद भी करता है, पैसे से भी करता है, सबसे करता है। लेकिन लेकिन ये जो अल्ट्रुइस्ट होता है ना, ये रेफर करता है जो पैसे डोनेशंस वगैरह ज़्यादा देता है इंस्टेड ऑफ खुद जाकर के हेल्प करने के, ठीक है ना। तो ये आपका बेसिकली अगर मैं बात करूँ दोनों एक दूसरे के क्या है भाई, सिनोनिम है, ठीक है ना। लेकिन छोटा सा माइन्यूट सा डिफरेंट है, डिफरेंस है कि ये फिलांथ्रोपिस्ट जो है वो लोगों की जाकर के खुद से मदद भी करता है, ठीक है। अगले वाले पर आते हैं, अपना अगला वन वर्ड है PANACEA. तो PANACEA का आई होप कि आपको मतलब पता होगा, नहीं पता है तो एक बार अच्छे से देख लो, क्योंकि अपने चैनल का नाम भी क्या है भाई, PANACEA है। PANACEA का मतलब क्या हुआ, something that will solve all the problems of a particular situation, यानी कि कोई ऐसी चीज़ जो कि अपना किसी पर्टिकुलर सिचुएशन की सारी की सारी समस्या को खत्म कर दे। यानी कि आपका एग्जामिनेशन, अगर आपका CHSL का एग्जामिनेशन है तो मैंने आपको इतनी सारी क्लासेस दी हैं और आपको मैम ने इतनी सारी क्लासेस दी हुई हैं जिससे कि आपकी सारी की सारी जो प्रॉब्लम्स है ना, वो जो पर्टिकुलर सिचुएशन की है वो सारी की सारी खत्म हो गई होंगी, सॉल्व हो गई होंगी, है ना। तो फाइनली अगर किसी चीज़ की हमें समझ में नहीं आता है तो उसके लिए हम क्या ढूंढते हैं भाई, PANACEA मिल जाए, ठीक है ना। तो हमारा चैनल भी आपके लिए क्या है, कॉम्पिटिशन एग्जाम्स के लिए PANACEA है। ऑलराइट, तो क्लियर हो गया होगा। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, अपना जो अगला वर्ड है वो है ऑप्टिमिस्ट। ऑप्टिमिस्ट का मतलब क्या होता है, person who always expect good things to happen और थिंग्स टू बी सक्सेसफुल, ठीक है ना। यानी कोई एक पर्सन है जो कि हमेशा क्या सोचता है कि जो थिंग्स, जो भी चीज़ें हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होंगी या फिर हमेशा सक्सेसफुल होंगी, ठीक है ना। अगर मैं आपसे बात करूँ, लेट से आपने क्या किया, आपने आ, कोई आप लेट से आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन करने लग रहे हो, ठीक है ना। आपने अपने एग्जाम की प्रिपरेशन स्टार्ट करी तो आपके अपने के अंदर क्या होगा भाई कि मैं इस एग्जाम में सक्सीड हो जाऊँगा, मुझे जो है मेरी जो मैंने आ, अपनी पोस्ट सोची हुई है, अगर आपने इनकम टैक्स सोची हुई है तो आपको IT post मिल जाएगी, अगर आ, इसके अलावा अगर आपने एम ई ए में CSS की ब्रांच सोची हुई है तो आपको वो मिल जाएगी, है ना। तो जो भी आपकी डिजायरेबल पोस्ट है वो आपको मिल जाएगी, यानी कि आप यहाँ पर क्या हो, इस चीज़ को लेकर के ऑप्टिमिस्ट हो, ठीक है ना। लेकिन यही अगर मैंने बोल दिया कि अरे भाई आप एग्जाम की प्रिपरेशन तो करनी है, आपने स्टार्ट कर दिया, लेकिन आपके जब फाइव मंथ बाद भी मॉक में मार्क्स नहीं बढ़ रहे हैं ना, तो आपको अंदर से क्या बात आई, अरे भाई मैं ये कर भी पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा, अरे क्या हुआ कि अगर मैं अनसक्सेसफुल हो गया, ठीक है ना। तो ये जो थॉट्स आते हैं ना, इसको हम क्या बोलते हैं, पेसिमिस्ट बोलते हैं, ठीक है ना। क्या बोलते हैं भाई, पेसिमिस्ट बोलते हैं, ठीक है, याद रहेगा ना। तो ऑप्टिमिस्ट हो गया, पेसिमिस्ट हो गया, ठीक है ना। तो जो होपफुल होता है उसको हम क्या बोलते हैं, ऑप्टिमिस्ट बोलते हैं। जो होपलेस होता है उसको हम क्या बोल देते हैं, पेसिमिस्ट बोल देते हैं। समझ में आ रही है ना बात। चलो अगले वाले वर्ड पे आएंगे। ये आपका अगला वर्ड ऑलिगार्ची, ठीक है ना। ऑलिगार्ची का मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊंगा, बहुत सारे बच्चे इसको भूल जाते हैं। जैसे आपका एक मैंने बताया एरिस्टोक्रेसी हो गया, मोनार्की हो गया, ओलिगार्ची हो गया। तो इसका मतलब समझना, इसमें क्या है, form of government in which only a small group of people hold all the power. इसका मतलब क्या है, इसमें बस लेट से मैंने क्या बोला, पूरे के पूरे देश में जो पूरी की पूरी गवर्नमेंट है ना, इसको कोई एक आपकी डेमोक्रेसी नहीं है, यहाँ पे कोई किंग वाला सिस्टम नहीं है, कोई आपका यहाँ पर एरिस्टोक्रेट्स नहीं है, बस कुछ ही लोग, लेट से यहाँ पर मैंने बोला नौ से लेकर के दस लोग जो है पूरी की पूरी गवर्नमेंट को संभाल रहे हैं, ठीक है ना। तो उसको मैं क्या बोलूंगा, ओलिगार्ची। अब देखो इस वर्ड को आप ध्यान से देखो, ओलिगार्ची लिखा हुआ है ना, इस ओलिगार्ची मैं क्या करूँ, ये जो आपका ओ है, ओ एक सर्कल है ना, अब इस सर्कल में बस ये नौ से दस लोग बैठ गए और ये पूरी की पूरी सरकार को चला रहे हैं, ठीक है ना। आप समझ में आ रहा है ना, मतलब कि एक छोटा सा ग्रुप इस ओ के अंदर बैठ गया और पूरी की पूरी सरकार को चलाने लग रहा है, तो क्या हो जाएगा, ओलिगार्ची हो जाएगा। हमेशा याद रहेगा ना, ओ को देख करके हमेशा याद कर लेना कि एक स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल है, ठीक है ना, क्या है, स्मॉल ग्रुप ऑफ पीपल है जो पूरी की पूरी गवर्नमेंट को चलाने लग रहा है, ठीक है। चलो अगले वाले अपने वन वर्ड पर आ जाते हैं। ये रहा आपके सामने इनएविटेबल। इनएविटेबल का मतलब क्या होता है, दैट यू कांट अवॉइड या फिर प्रिवेंट। अच्छा, इसका मैं सबसे बढ़िया एग्जांपल देता हूँ। अगर आपने आ, क्या नाम था उसका मूवी का, एवेंजर्स टू, ठीक है ना, एवेंजर्स का एंड गेम देखी होगी, ठीक है ना, आप लोगों ने एवेंजर्स मूवी में एंड गेम देखी होगी, ठीक है ना। तो एंड गेम में अपना जो थानोस है भाई, थानोस आके क्या बोलता था, I am inevitable. क्या बोलता था थानोस आकर के, I am unevitable. तो देखो सबसे पहली बात तो ये है कि आप लोग क्या करते हो ना, हमेशा मूवीज को देखो तो सबटाइटल के साथ देखो और इंग्लिश में ही देखा करो, ठीक है ना, हिंदी का डब करके मत देखो, ठीक है। तो क्या बोलता था वो, I am inevitable. Inevitable का मतलब क्या है, मुझे टाला नहीं जा सकता, मैं वो अनहोनी हूँ जिसे टाला नहीं जा सकता, है ना। वो क्या समझता था अपने आप को कि मुझे नष्ट नहीं किया जा सकता, मतलब तुम लोगों को मतलब जो अर्थ है ना उसको मैं तबाह करके रहूंगा। तो इसका मतलब क्या होगा, that you can not avoid. क्या बोलता था वो एवेंजर से, मैं वो अनहोनी हूँ, I am something that you can not avoid या फिर प्रिवेंट, ठीक है ना, मैं तो होकर ही रहूंगा, ठीक है। चलो अगले वाले पे आते हैं। अगला वाला है अपने पास है फास्टिडियस। फास्टिडियस का मतलब क्या होता है, being careful that every detail is correct. देखो आ, कुछ लोग आपने देखे होंगे उनको क्या चाहिए होता है ना, चीज़ों बहुत ही उनको जो है टाइडी चाहिए होती है, यानी कि उनको बहुत ही क्लीन चाहिए है, टाइडी चाहिए है, बिल्कुल भी उसमें क्या होना चाहिए, बिल्कुल भी उसमें क्या नहीं होना चाहिए भाई, डर्टी नहीं होना चाहिए, या फिर आपको कोई उन्होंने प्लान अगर बनाया तो उस प्लान में बिल्कुल छोटी से छोटी जो है डिटेलिंग होनी चाहिए, ठीक है ना। अच्छा ये जो वर्ड है ना, ये थोड़ा सा आपका ना, हाँ थोड़ा सा आप इसे ना ब्रॉड सेंस में देखो, यहाँ पर ये अकेला मतलब नहीं है कि कोई चीज़ टाइडी हो, टाइडी भी होता है, क्लीन भी हो, डर्टी ना हो, है, डर्टी नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। और डिटेलिंग होनी चाहिए किसी भी, अगर मैंने प्लान बनाया तो प्लान भी, प्लान बनाने में भी कोई फास्टिडियस हो सकता है, ठीक है ना, बच्चे कंफ्यूज होते हैं इस बात में। तो अगर मैंने कोई प्लान बनाया तो I can be fastidious in that plan because I want every detail of that plan कि हम कहाँ पर रुकेंगे, कितने किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाएंगे, ठीक है ना, ये सारी की सारी चीज़ें फॉर एन एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो being careful that every detail is correct, यानी कि जो डिटेल है वो सारी की सारी डिटेल करेक्ट है, बहुत ही ज़्यादा केयरफुल होना इस बात में। Not liking things to be dirty या फिर अनटाइडी, यानी कि थिंग्स जो है आपकी डर्टी नहीं होनी चाहिए या फिर, या फिर आपकी अनटाइडी नहीं होनी चाहिए। ऑलराइट, समझ में आ रही है ना बात। चलो अगले वाले पर आते हैं। नेक्स्ट वाला ये रहा एपिटेफ। एपिटेफ का मतलब क्या होता है, इंस्क्रिप्शन ऑन अ टॉम्बस्टोन, ठीक है ना। यानी कि आपने देखा होगा कोई टोम्ब, कोई टोम्ब होता है ना, उसके ऊपर एक इंस्क्रिप्शन रहता है। इंस्क्रिप्शन पे क्या लिखा रहता है भाई, इंस्क्रिप्शन पे या तो उस पर्सन ने कितनी उसकी एज रही है, कितने साल से लेकर कितने साल तक वो जिंदा रहा, उसके क्या यहाँ पर अकॉम्प्लिशमेंट्स थे, है ना, ये सारी की सारी चीज़ें उस पर लिखी रहती है, उसको हम क्या बोलते हैं, एपिटैफ बोलते हैं। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट वाले पर आते हैं। अगला वाला देखो अपने पास में क्या है, एपीलोग। एपीलोग का मतलब क्या होता है, speech at the end of a play, book या फिर फिल्म या मूवी। अब देखो एपीलोग जो होता है ना, ये आपने देखा हो किसी भी बुक के जो लास्ट में क्या लिखा होता है, ऑथर की तरफ से एक स्पीच लिखा होता है, कोई स्पीच लिखा होता है या फिर उसके बारे में कोई इंसिडेंट उसने लिख रखा होता है कि अरे ये जो बुक है मैंने ऐसे ऐसे लिखी, या फिर मेरी और सारी कुछ और बुक्स हैं, या फिर कोई आप मूवी देख रहे हो, प्ले देख रहे हो, उसके बाद में क्या आता है भाई, कंक्लूजन आता है ना। कोई मूवी का आप क्या देखने जाते हो, क्लाइमैक्स में तो सबसे ज़्यादा मजा आता है ना, उस क्लाइमैक्स को हम क्या बोल देते हैं, एपिलोग बोल देते हैं। तो ये भी याद रखना कि सिनोनिम होते हैं क्लाइमैक्स और एपिलोग एक दूसरे के, ठीक है। तो दैट कमेंट्स और एक्ट एज ए कंक्लूजन, ठीक है ना। देखो क्या बोल रहा है यहाँ पे, कोई भी कंक्लूजन एक तरीके से क्या बताता है, कंक्लूजन बताता है कि यहाँ पर ये जो भी हुआ था, जैसे आ, मैंने बोला कोई भी कहानी का जो मोराल होता है ना, कोई भी स्टोरी का जो मोराल होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एपिलोग ही वो एक तरीके से होता है, पूरी की पूरी स्टोरी का वो क्या है, सार है, कंक्लूजन है वो, ठीक है ना। चलिए अगले वाले वर्ड पर आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके पास इलेजी। इलेजी देखो क्या होता है आपका, एक पोयम या फिर सॉन्ग जो कि सैडनेस को एक्सप्लेन जो है एक्सप्रेस करता है, स्पेशली किसके लिए, जो समबडी हु हैज डाइड। यानी कि आपने देखा हो कई सारी जगह क्या होता है ना, मेनली इन क्रिश्चियंस, ठीक है ना, क्रिश्चियंस में क्या होता है मोस्टली क्या होता है, जब भी कोई पर्सन के पर्सन की डेथ हो जाती है तो वहाँ पर वो लोग क्या करते हैं, चर्च में जाकर के एक स्पीच होता है सबसे पहले तो, ठीक है ना, स्पीच के बाद ना एक पोयम होती है, तो उस पोयम को हम क्या बोलते हैं, एलेजी बोलते हैं। उस पोयम में क्या होता है, सौरो दिखाया जाता है, जो भी जो भी खत्म हो गया उसको लेकर के सौरो हम दिखा रहे होते हैं, ठीक है ना, उसको हम क्या बोल देंगे, एलेजी बोल देंगे। याद रखना एलेजी हमेशा पोयम या फिर कोई सॉन्ग ही होता है, ठीक है। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। अपना सबसे अपना जो अगला वर्ड है वह ईगोइस्ट। ईगोइस्ट का मतलब क्या होता है, a person who thinks that he or she is better than the other people. यानी कि इसका मतलब क्या हो गया, मैंने क्या बोला, एक दो, एक होता है ईगोइस्ट और एक होता है ईगोटिस्ट, ठीक है ना। एक क्या होता है ईगोइस्ट होता है और एक होता है ईगोटिस्ट। देखो दोनों में अंतर क्या है, ईगोइस्ट का मतलब क्या है, एक पर्सन है वो क्या सोचता है, मैं हमेशा सबसे बड़ा हूँ, ठीक है ना, ही है शी है, यानी कि यहाँ पर आपका कोई ही है शी कोई भी हो सकता है ना, जरूरी नहीं है कि कोई लड़का ही हमेशा अपने सामने घमंड करे, कोई लड़की भी अपने आप में जो है घमंड कर सकती है, ठीक है ना। तो वो क्या सोचते हैं भाई, दूसरों से वो जो है अपना उनकी जो सोच है, थिंकिंग जो है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना, या फिर वो सबसे जो है ज़्यादा बात करते नहीं है, या फिर अपने बारे में हमेशा बात करते रहते हैं कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा, ठीक है ना। तो उन लोगों को हम क्या बोलते हैं भाई, ये अपने आप में ही खोया हुआ है, ये तो ईगोइस्ट है, ठीक है ना। अच्छा ईगोटिस्ट क्या होता है, जो हमेशा ये बोलता है कि जो हर चीज़ में आई को प्रेफरेंस देता है, ठीक है ना, वी की जगह किसको लेकर के चलता है, वो आई को लेकर के चलता है, उसे हम ईगोटिस्ट बोलते हैं। ज़्यादा डिफरेंस, ज़्यादा इसमें डिफरेंस नहीं है, बस छोटा सा डिफरेंस है, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पर आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है क्लॉस्ट्रोफोबिया। क्लॉस्ट्रोफोबिया का मतलब क्या होता है, extreme fear of being in small confined place, यानी कोई छोटे से प्लेस में लेट से क्या होता है ना, जैसे कि एक छोटा सा प्लेस है, ठीक है ना, ये एक स्टोर रूम है, एक, एक क्या है ये आपका स्टोर रूम है, और मैंने उठा करके क्या किया, आपको इस स्टोर रूम में डाल दिया, ठीक है ना। अब इस अब इस स्टोर रूम में ना आपको बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। क्या होता है ना, कुछ लोगों को छोटी छोटी जगह का बहुत ज़्यादा डर होता है, उनको क्या होता है फिर सपने उनको ना बैठ के दिखाई देने लगते हैं कुछ चीज़ें, लेट से उनको कोई यहाँ पर परछाई दिखने लग जाएगी, यानी कि शेडो, उनको कोई यहाँ पर शेडो दिखने लगेगी उसी प्लेस में, बहुत ज़्यादा डर लगेगा, स्वेटिंग वगैरह होगी। तो ये क्या होता है ना, एक्सट्रीम फियर होता है, ठीक है ना। इस फियर को हम क्या बोलते हैं, क्लॉस्ट्रोफोबिया। अब इसको आप याद कैसे रख सकते हो, ऐसे याद रख लो। देखो क्लस्टर होता है ना, क्लस्टर का मतलब क्या होता है, झुंड में होना। झुंड में होगा कोई चीज़ तो क्या होगा, छोटा सा वॉल्यूम ही तो ऑक्यूपाई करेगा। तो ऐसी क्लॉस्ट्रोफोबिया क्या हो जाएगा आपका, छोटे सी प्लेस में, ठीक है ना, कन्फाइंड इन स्मॉल प्लेस। और फोबिया तो आपको पता है क्या होता है, डर होता है, ठीक है ना। चलो अगला वाला प्लेस, अगला वाला जो अपना वन वर्ड है वो है कैनिबल। कैनिबल का मतलब क्या होता है, person who eats human flesh, ठीक है ना। तो सबको पता ही होगा, जो लोग मांसाहार करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, कैनिबल बोलते हैं। अच्छा, यहाँ पर आपने एक ट्राइब के बारे में सुना होगा जो कि इंडिया में आ गए थे। कौन सा ट्राइब था ये, रोहिंग्या, ठीक है ना। रोहिंग्या ट्राइब को हम, रोहिंग्या ट्राइब को क्यों इन्होंने निकाल दिया था बांग्लादेश से, क्योंकि ये लोग क्या करते थे, ह्यूमन फ्लैश को खाते थे, ठीक है ना। तो कैनिबल कौन होते हैं, जो ह्यूमन फ्लैश को खाते हैं। ऑलराइट, ये बात हमेशा याद रहेगी ना। चलो अगले वाले वर्ड पर आते हैं। अपना अगला वर्ड है ब्यूरोक्रेसी। देखो ब्यूरोक्रेसी क्या होता है, system of government in which there are a large number of state official who are not elected, ठीक है ना, जो लोग इलेक्ट नहीं किए गए हैं लेकिन large number of state officials हैं। अच्छा, ब्यूरोक्रेसी में जैसे कि मैं आपसे बात करूं, आप लोग किसके लिए प्रिपेयर कर रहे हो भाई, SSC के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। कुछ लोग जाकर के यूपीएससी आईएएस के लिए प्रिपेयर करेंगे, ठीक है ना। तो ये सब लोग क्या बनेंगे बाद में जाकर के, ऑफिसर्स बनेंगे ना। ये ऑफिसर कैसे बने हैं, अपना एग्जाम लिख करके बने हैं। आप लोगों को इलेक्ट तो किया नहीं गया है, है ना। ऐसा तो है नहीं कि आपको सीजीएल क्रैक करने के लिए इलेक्शन होगा और इलेक्शन में जिस, जिसे सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे वो जाकर के इस जॉब को ले लेगा, ठीक है ना। ऐसा तो है नहीं। तो यहाँ पर क्या आपको अपनी जो भी आप पेपर वगैरह दोगे, एग्जाम दोगे, उसके अकॉर्डिंगली आप जाकर के वहाँ पर अपनी जॉब कर रहे होगे, ठीक है ना। तो इस गवर्नमेंट में जो भी आपका काम है, आप क्या बनोगे, आप ऑफिशियल बनोगे, ठीक है ना। इसके बाद क्या बनोगे, ऑफिशियल बनोगे, यानी कि आप क्या बनोगे भाई, ब्यूरोक्रेट बनोगे, ठीक है ना। अगर मैं बात करूँ जो ग्रेड क्लास वन के ऑफिसर होते हैं, ग्रेड वन के, उनको हम क्या बोलते हैं, ब्यूरोक्रेट्स बोलते हैं, ठीक है ना। क्या बोलते हैं, ब्यूरोक्रेट्स बोलते हैं, ठीक है ना। इस बात को याद रखना। तो ये जो भी होते हैं आपके, ये होते हैं राजशाही, इसको हम बोलते हैं, वो होता है ब्यूरोक्रेसी, ठीक है ना। तो ये जो है आपके इलेक्शन से नहीं आते हैं, ये आपके किससे आते हैं, स्टेट ऑफिशियल्स होते हैं, ठीक है ना। तो अपनी जो गवर्नमेंट है वो कैसी है, ब्यूरोक्रेट, उसमें ब्यूरोक्रेट भी हैं और इसमें जो है पीपल से इलेक्ट होकर लोग भी आते हैं, ठीक है ना। तो ये अपनी एक मिक्स्ड जो है अपनी डेमोक्रेसी होती है, ठीक है ना। इसको हम क्या बोलते हैं, डेमोक्रेसी इसी को बोला जाता है। चलिए अगले वाले वर्ड पर आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा, मिसएंथ्रोप। मिसएंथ्रोप का मतलब देखो, अब आपके सामने कभी मिस आ जाए ना, ये मिस, मिस का मतलब क्या होता है, हेट करना, ठीक है ना। मिस का मतलब क्या होता है, हेट करना। एंड अब देखो ये एंथ्रोप है, एंथ्रोप का मतलब क्या होता है, ये कहीं ना कहीं जो ह्यूमंस होते हैं ना उनको रेफर कर रहा होता है। तो इसे देख के आपको क्या समझ में आ रहा है, जो ये हेट करे किससे, ह्यूमन से। तो बस अ पर्सन हु हेट्स और अवॉइड्स अदर पीपल, समझ में आ गया ना, क्लियर है ये। तो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो, फिलैंथ्रोपिस्ट। अब देखो फिलैंथ्रोपिस्ट मैंने आपको बताया ही हुआ है। यहाँ पर क्या है, rich people who helps the poor and those in need specially by giving money. तो ये मनी तो देता है लेकिन ये क्या करता है, हेल्प करता है पुअर्स की अलग से, ठीक है ना। मतलब खुद भी जाकर के क्या कर सकता है, पुअर से जाकर के मिल सकता है, ठीक है ना। जबकि जो अपना फ्लैट जो मैंने आपको ऊपर बताया था वो क्या होते हैं भाई, वो जाकर के मनी देते हैं थ्रू एनजीओज वगैरह, ठीक है ना। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा, माइजोजेनिस्ट, ठीक है ना। अब देखो माइजो का मतलब मैंने क्या बताया, मिस का, मिस का मतलब क्या होता है, हमेशा हेट करना, ठीक है ना, हेट करना होता है। अब आपको पता होगा ये जो जाइनिस्ट होता है ना, कभी आपको जाइनी दिख जाए, ठीक है ना, जाइन का मतलब क्या होता है, फीमेल होता है, ठीक है ना, फीमेल या फिर वुमन। तो अब देखो क्या दिख रहा है यहाँ पे, कोई ऐसा पर्सन जो हेट करे किससे, फीमेल से, तो कोई पर्सन जो वुमेन्स को डिसलाइक करे। अच्छा, अब यहाँ पर एक चीज़ बच्चे बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्या होते हैं, डाउट में रहते हैं कि ये जो पर्सन है हमेशा मेल होता है, ऐसा नहीं है, ये यहाँ पर मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है, ठीक है ना, इस पर मत जाओ, बस आप ये देखो कि ये पर कोई पर्सन है, it can be male, it he और she can be male और फीमेल, ठीक है ना। अच्छा, लेकिन जो इन दोनों में सेम क्वालिटी क्या होगी, दोनों ही दोनों क्या करेंगे, फीमेल से हेट करेंगे, ठीक है ना, जो वुमेन्स होती हैं उनसे हेट करेंगे, ठीक है ना। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा, इनफॉलिबल। इनफॉलिबल का मतलब देखो क्या होता है, दैट नेवर फेल्स, यानी कि जब देखो इसको मैं आपको थोड़ा सा याद करने का एक तरीका बताता हूँ, बाकी आपको ज़्यादा इसमें लॉजिक का थोड़ा इस्तेमाल कम करें, बस आप समझना चीज़ को। इनका मतलब क्या हो गया, जो ना हो सके, ठीक है ना। फॉलिबल का मतलब यानी कि जो गिर ना सके, यानी कि जो गिरे ना, ठीक है ना। फॉल का मतलब क्या होता है, गिरना ही तो होता है, तो जो नेवर फेल है ना, बात को समझ पा रहे हो, जो कि कभी भी गिरे ना या फिर फेल ना हो, या फिर जो हमेशा वो करता रहे जो उसे करना चाहिए, ठीक है ना। लेट्स से मैं आपसे बात करूँ तो इनफॉलिबल कौन था, सिकंदर था, ठीक है ना। कौन था भाई, सिकंदर था, लेकिन लास्ट में क्या हुआ, मलेरिया हो गया बेचारे को। हाँ जी, तो दुनिया में कोई भी, कोई भी ह्यूमन पर्सन, कोई भी जो मोर्टल होता है ना, वो कभी भी इनफॉलिबल नहीं होता है। अच्छा, इनफॉलिबल का मतलब तो होता है फेल ना होना, लेकिन कभी ना कभी आप अगर बात करूँ मैं लाइफ में, तो लाइफ में सब हर कोई फेल होता है, कब, उसकी डेथ के टाइम, ठीक है ना। चलो अगले वाले पर आते हैं, ये ज्ञान की बातें हम कभी और करेंगे। चलिए अगले वाले पे आते हैं, एमेच्योर। एमेच्योर है अपने पास में। एमेच्योर का मतलब क्या होता है, a person who likes to take part in sport या other activity for enjoyment not as a job. अब बात को समझना, एमेच्योर जो है वो उसमें कोई, लेट्स से आपको खेलना पसंद है, ठीक है ना, बचपन में खेल खेलते रहो, लेकिन यहाँ पर ये आपकी जॉब नहीं है खेलना, ठीक है ना। ये आपका क्या है, यहाँ पर आपका ये इंजॉयमेंट के लिए तो आप खेलते थे पहले, या फिर आपसे मैं बोलूँ अभी भी आप लोग लेट्स से अपने फ्रेंड्स के साथ में कोई क्रिकेट मैच खेल रहे हो तो वो एंजॉयमेंट के लिए खेल रहे हो, ठीक है ना, तो आप लोग क्या हो, इमेच्योर्स हो, ठीक है ना। लेकिन अगर मैं बात करूँ विराट कोहली हो गया, धोनी हो गए, तो ये सारे के सारे क्या है भाई, मैच्योर हैं, और ये ना अपने गेम में क्या है, प्रोफेशनल है, ठीक है ना। ये आप क्या हो गए, प्रोफेशनल हो गए, इन्हें खेलने का पैसा भी मिलता है और इनकी जॉब भी है, ठीक है ना। तो प्रोफेशनल्स अलग होते हैं, एमेच्योर्स अलग होते हैं। अब लेट्स से मैंने क्या बोला कि आप आ, कोई काम करना, आप नया नया आपने काम करना शुरू किया, उसमें आपको क्या एक्सपीरियंस भी नहीं है, ठीक है ना, तो उसको भी हम क्या बोल देते हैं, इमेच्योर बोल देते हैं, ठीक है ना। क्लियर हो पा रही है ना मेरी बात। अच्छा, ये स्पोर्ट भी हो सकता है, कोई अदर एक्टिविटी भी हो सकती है, ठीक है ना। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो अपने सामने ये रहा, एलियन। एलियन का मतलब क्या होता है, होस्टाइल, स्ट्रेंज या फिर फ्राइटनिंग। अच्छा, एलियन का मतलब ये नहीं कोई अपने दूसरे ग्रह से आएगा या फिर दूसरे यहाँ पर प्लानिट से आया है, कोई अगर दूसरी स्पेस से आ गया तो उसको ही हम एलियन बोलेंगे, ठीक है ना। एलियन का मतलब ये नहीं होता। एलियन का मतलब होता है कि जो चीज़ आपने कभी देखी ना हो, न, मतलब जिस चीज़ के लिए आप यूज टू ना हो, ठीक है ना, जो चीज़ आपने कभी देखी नहीं है, जिससे आप पहले मिले नहीं हो। लेट्स से आपसे कोई यहाँ पे अमेरिका से आप मिलने आया, ठीक है ना, तो वो अमेरिका का जो पर्सन आया ना, वो भी आपके लिए क्या एलियन ही तो है। आप क्या उसके बारे में कुछ जानते हो? नहीं जानते हो। उससे आप कोई पहले मिले हो? नहीं मिले हो। तो वो आपके लिए क्या है, स्ट्रेंज है, और आप उससे थोड़ा सा डरोगे ना, अरे भाई ये कैसा सा लग रहा है, थोड़ा सा आप समझोगे उसे, तो वो स्टार्टिंग में आपके लिए क्या होगा, एलियन ही होगा, ठीक है ना। तो एलियन कोई सब्सटेंस भी हो सकती है, कोई पर्सन भी हो सकता है, या फिर कोई लोकेशन भी आपकी एलियन हो सकती है, ठीक है ना। तो इस वर्ड से थोड़ा सा फैमिलियरिटी रखो इस चीज़ से, ठीक है ना। बात क्लियर हो पा रही है मेरी? बस ऐसा नहीं है कि एलियन का मतलब कोई पर्सन ही होगा, कोई पर्सन हो सकता है, थिंग हो सकता है, कोई सिचुएशन भी हो सकती है, कोई लोकेशन भी हो सकती है, ठीक है ना।
क्लियर हो पा रही है ना मेरी बात? फटाफट से हाँ बोलो, ठीक है ना। अच्छा हाँ और ना बोलना जरूरी है, ठीक है ना, जहाँ भी बैठे हो हाँ या ना बोलते जाओ। चलो अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, यानी कि अगला वाला जो हमारा वर्ड है, अगला वाला वर्ड देखो अब स्टोइक, बहुत ही बढ़िया वर्ड है ये, आप सभी को ये वाला वर्ड तो पता होना चाहिए। मुझे लग रहा है कि ये वाला वर्ड आपका कहीं ना कहीं इस बार रिपीट हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखो स्टोइक का मतलब क्या हो जाता है यहाँ पे, a person who is able to suffer pain या ट्रबल विदाउट कंप्लेनिंग या फिर showing what they are feeling. तो बात को समझना, कोई ऐसा पर्सन जैसे कि दर्द हो, यानी कि कोई पेन में हो, ट्रबल में हो, लेकिन वो क्या करता है ना, कभी भी अपना पेन शो नहीं करता है। अच्छा मैं इसका सबसे बढ़िया आपको एग्जाम्पल देता हूँ। जो हमारे फादर होते हैं ना, आपके जो आप अगर फादर्स को देखोगे ना, सर, सारे के सारे फादर्स में एक जो है एक चीज़ कॉमन होती है, उनका जो भी पेन है, ट्रबल है, कितनी परेशानी आ जाए, वो लोग ना ज़्यादा शो नहीं करते हैं, ठीक है ना। ना ही अपने बच्चों को शो करते हैं, ना ही उनकी फैमिली में ज़्यादा शो करते हैं कि अरे मुझे ये दिक्कत है, वो दिक्कत है। कहीं ना कहीं वो अपने आप में ही उस चीज़ से जूझ रहे होते हैं। तो अब विदाउट कंप्लेनिंग, यानी कि वो कंप्लेन नहीं करते अपनी सिचुएशन के बारे में, ना ही वो ये बताते हैं कि वो क्या फील कर रहे हैं, क्या फील नहीं कर रहे हैं। तो वो आपस उन तो हम उस टाइप के पर्सन को क्या बोल देते हैं, स्टोइक बोल देते हैं, ठीक है ना। तो बात मेरी आप समझ पाए कि जो पर्सन पेन और ट्रबल तो सफ़र करे लेकिन कोई कंप्लेन ना करे उसकी, या फिर ये ना बताए कि मैं क्या फील कर रहा हूँ, क्या अपनी कुछ भी शो ना करे, है ना, इन सारी की सारी चीज़ों को। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। ये रहा अपना अगला वर्ड फिलाटेलिस्ट। तो देखो फिलाटेलिस्ट का मतलब क्या होता है, एक पर्सन जो कि कलेक्ट करता है स्टाम्प्स को, ठीक है ना। अच्छा ये स्टडीज स्टाम्प तो ठीक है, ये आपका कभी-कभी यूज़ हो जाता है, लेकिन इसका जो पर्टिकुलर मतलब होता है वो यही होता है जो कलेक्ट करे किसको, स्टाम्प वगैरह को, ठीक है ना। क्या करे कोई स्टाम्प्स को कलेक्ट करे तो उसको हम क्या बोल देते हैं, फिलाटेलिस्ट बोल देते हैं, ठीक है ना। अच्छा अब अगर कोई स्टाम्प्स को छोड़ करके जो कॉइन्स होते हैं ना, कॉइन्स के कलेक्शन बनाने लगे, ठीक है ना, तो कॉइन्स का जो कनेक्शन जो कलेक्शन करता है उसको हम क्या बोलते हैं, न्यूमिस्मेटिस्ट बोलते हैं, ठीक है ना। क्या बोलते हैं, न्यूमिस्मेटिस्ट बोलते हैं। काफ़ी बार क्वेश्चन आया हुआ है, तो ये तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। चलो अगले वाले हम वर्ड पे आते हैं। ये रहा आपके सामने पेट्रीसाइड। तो देखो पेट्रीसाइड क्या होता है, the crime of killing your father. कोई अपने फादर को ही मार दे, अपने आपको पता होगा जो मुगल डायनेस्टी है उसमें भाई किसी बहुत सारे जो सन है उन्होंने अपने अपने फादर को मार के जो है थ्रोन अपना ले लिया था। तो पेट्रीसाइड का मतलब क्या होता है, जो फादर को मार दे। पेट्रीसाइड, अब इसको याद कैसे रखोगे, पेट्रीसाइड यानी कि पापा, पापा को ही मार दे तो उसको हम क्या बोल देंगे, पेट्रीसाइड। ऑलराइट, चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने रहा ऑब्सोलेट। अच्छा ऑब्सोलेट का मतलब होता है कोई चीज़ अब देखो कोई ऐसी चीज़ जो कि अब आपकी यूज़ में ना हो, क्योंकि अब कोई है ना, अब जो नई चीज़ है ना वो इन्वेंट हो चुकी है। अच्छा जैसे कि अपना लाइट बल्ब है, ठीक है ना, ये जो है आपका बल्ब है, ठीक है। अच्छा ऐसा थोड़ा सा बल्ब है और ये बढ़िया पहले जो है हम इसको जलाते थे, ठीक है ना, बढ़िया रोशनी हो जाती थी। लेकिन अब क्या हुआ है, जब से ये एलईडी आ गई है ना, तब से इस बल्ब का काम थोड़ा सा खत्म हो गया है, ठीक है ना। तो अब हम बल्ब का यूज़ नहीं करते, पता है ना क्यों नहीं करते, क्योंकि यहाँ पर ये जो है बल्ब आपका पावर बहुत ज़्यादा लेता है। कहीं आपने देखा होगा हंड्रेड वाट का बल्ब है भाई, हंड्रेड हंड्रेड वाट के जो है बल्ब हुआ करते थे पहले, पता है आपको।
अब क्या है भाई, एलईडीज आ गई हैं। एलईडी कितने की होती है, मैक्सिमम से मैक्सिमम आपकी ये थर्टी वॉट तक जाती है, ठीक है ना। तो थर्टी वॉट में इतनी बढ़िया रोशनी देती है, वो भी वाइट कलर की, ठीक है ना। और ये जो बल्ब था ये येलो कलर की देता था। तो अब जो बल्ब है ना वो कैसा हो गया भाई, ऑब्सोलेट हो गया। अब इसका कोई यूज़ नहीं करता है, ठीक है ना, आपको शॉप पे भी नहीं मिलेगा ये। तो बल्ब क्या हो गया है अब, ऑब्सोलेट हो गया है। और जो एलईडी है वो न्यूली हम इसको यूज़ करने लगे, तो अब बल्ब को किसने रिप्लेस कर दिया है, एलईडी ने रिप्लेस कर दिया है, ठीक है ना। तो अब ये क्या हो गया, बल्ब ऑब्सोलेट हो गया। क्लियर है, समझ में आ गया। अगले वाले पे आते हैं भाई। अगला वाला वर्ड देखो, नेपोटिज्म। नेपोटिज्म तो भैया अब आपको पता चल ही गया होगा, इतनी ज़्यादा कहानी चल रही है। तो नेपोटिज्म का मतलब क्या होता है, giving unfair advantage to your own family if you are in a position of power, specially by giving them jobs. देखो नेपोटिज्म का मतलब क्या होता है, अगर आपको नहीं पता है बड़े ध्यान से सुन लेना कि जैसे लेट से क्या हुआ कि मेरे फादर हैं, ठीक है ना, अगर मैं आपसे बात करूं लेट से आ, है नहीं, लेकिन मैं आपसे बात कर रहा हूँ लेट से हैं, मेरे फादर पॉलिटिशियन है, ठीक है ना, पॉलिटिशियन है और उन्होंने बढ़िया उनका जो है दबदबा रहा है पहले पॉलिटिशियन, ठीक है, उनका बढ़िया दबदबा है और उन्होंने टेन ईयर्स तक जो है काफ़ी वो बढ़िया पोजीशन पे रहे हैं। और फिर उन्होंने क्या किया कि मुझे उठा करके मुझे उठा करके उन्होंने जो है अगेन पॉलिटिशियन बना दिया और उन्होंने उस सिचुएशन में खड़ा कर दिया कि मेरे पास में एक जॉब आ गई, ठीक है ना, और मुझे ना एक अनफेयर जो एडवांटेज दे दिया गया, यानी कि मुझसे ज़्यादा कोई एलिजिबल पर्सन था, ठीक है ना, मुझसे ज़्यादा कोई एलिजिबल था, लेकिन पोजीशन वो किसे दे दी गई भाई, मुझे दे दी गई, क्योंकि मेरे जो रिलेटिव हैं या फिर मेरे जो फादर है वो अगेन पहले से जो है टेन ईयर से पॉलिटिशियन और इनका एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है। तो ये पावर वाली पोजीशन में इन्होंने इससे एडवांटेज किसको दिया, मुझे दिया, ठीक है ना। और जबकि मैं जो इतना ज़्यादा कैपेबल हूँ नहीं, तो मुझे जॉब मिल गई, लेकिन मैं इतना कैपेबल नहीं था, तो ये क्या हुआ भाई, नेपोटिज्म हुआ, ठीक है ना, बात समझ पा रहे हो। ऐसा ही बॉलीवुड में होता है, ठीक है ना। तो बॉलीवुड का नेपोटिज्म आपको पता होगा, मैं वहाँ पर ज़्यादा जाना नहीं चाहूँगा, ठीक है ना। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला जो हमारा वर्ड है उसको देखो भाई, इंसोमनिया। इंसोमनिया का मतलब क्या होता है, the condition of being unable to sleep, यानी कोई पर्सन जो है वो सो ना पाए, ठीक है ना, उस कंडीशन को हम क्या बोल देंगे, इंसोमनिया बोल देंगे। देखो भाई अब ऐसे याद कर लो इसको, मुझे मैं सो नहीं पा रहा हूँ, ठीक है ना, सो नहीं पा रहा हूँ तो क्या हो गया, ये इंसोमनिया हो गया मुझे। ऑलराइट, समझ में आ गया ना। चलिए अगले वाले पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड ये रहा, इनकॉरेजेबल। इनकॉरेजेबल का मतलब क्या होता है, having bad habits that can't be change और इंप्रूव। अच्छा यहाँ पर ये ना बैड हैबिट भी हो सकता है या फिर यहाँ पर आपका something something that can't be change भी आ सकता है, ठीक है ना। तो समथिंग या फिर बैड हैबिट्स, लेकिन आपका मोस्टली रिफर करता है आपका बैड हैबिट्स को ही, ठीक है ना, बैड हैबिट्स को रिफर कर देता है, या फिर आपका कोई भी चीज़ ऐसी जो आपने कर दी है लेकिन अब वो आप उसे ना चेंज नहीं कर सकते या फिर उसको इंप्रूव नहीं किया जा सकता, तो हम उसको क्या बोल देंगे भाई, इनकॉरेजेबल बोल देंगे, ठीक है ना। समझ में आ रहा है ना। जैसे कि मैंने क्या किया यहाँ पर, मैंने लेट से लिख दिया ए बी सी डी, अब मैं इसको जो है करेक्ट नहीं कर पाऊंगा, अब ये सी मेरा छोटा सा बन गया लेकिन अब मैं इसे इंप्रूव नहीं कर पाऊंगा, ठीक है ना, कि ये सेव हो गया, तो उसको मैं क्या बोल दूंगा, ये हो गया इनकॉरेजेबल, ठीक है ना। इनकॉरेजेबल मिस्टेक बोलते हैं हम। जैसे अगर मैं आपसे इनकॉरेजेबल का बोलूँ तो ये इनकॉरेजेबल आपका सबसे ज़्यादा यूज होता है सेंटेंसेस में, इनकॉरेजेबल मिस्टेक की तरह, ठीक है ना, इनकॉरेजेबल मिस्टेक, ठीक है ना। तो इस तरीके से यूज होता है। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला वाला वर्ड इलेजिबल। एलिजिबल का मतलब क्या होता है भाई, डिफिकल्ट या फिर इम्पॉसिबल टू रीड, जिसे हम पढ़ ना पाए, ठीक है ना, पढ़ने बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, जैसे मैंने आपके सामने ये लिख दिया, ठीक है ना, बताना जरा मैंने क्या लिखा है ये।
ये मैंने आपके सामने कुछ लिख दिया। अब आपको कुछ पढ़ने में आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है ना, डिफिकल्ट है ना पढ़ने में बहुत ज़्यादा। तो ये क्या हो गया आपका, एलिजिबल हो गया, ठीक है ना। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। ये रहा आपके सामने, आ, चलो ये रहा अपने सामने जो है, वेट अ सेकंड, ये रहा आपके सामने अगला वर्ड आइकोनोक्लास्ट, ठीक है ना। आइकोनोक्लास्ट को समझना बड़े ध्यान से। एक पर्सन जो कि जो पॉपुलर बिलीफ है, यानी कि पहले से कुछ ज़्यादा बिलीफ चलते आ रहे हैं, उनको क्या करे, वो तोड़ दे, ठीक है ना, क्रिटिसाइज करे, यानी कि जो पहले से कस्टम है और आइडियाज़ हैं उनको क्या करे, तोड़ दे। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल दूंगा राजा राम मोहन राय का, ठीक है ना। किनका एग्जांपल दूंगा मैं यहाँ पर आपको, राजा राम मोहन राय का, ठीक है ना। तो पहले के टाइम पर आपको पता होगा सती प्रथा बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट थी, ठीक है ना। सती प्रथा आपको पता ही होगा ना कि सती प्रथा क्या थी, पहले बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट थी। अब देखो जैसे कि पहले क्या होता था, आ, कोई भी अगर कोई जो हस्बैंड है किसी भी, किसी का भी न्यूली वैलिड, जैसे कि लेट से मैंने क्या बोला, एक गर्ल की शादी हो जाती है ट्वेंटी ईयर्स में और उसके हस्बैंड की डेथ हो गई, ठीक है ना। तो अब क्या हुआ कि हस्बैंड को तो अब जो है उनकी जो है हस्बैंड को लास्ट जो है उनका क्रियाक्रम किया जा रहा है। तो अब क्या बोला जाता था कि जो गर्ल है ना उसको भी यहाँ पर बैठना होगा उस चिता के ऊपर, उसको भी जलना होगा, ठीक है ना। तो राजा राम मोहन राय ने जो ये कस्टम था या फिर जो ये आइडिया था, इसका क्या किया भाई, बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म किया, ठीक है ना। इसका क्या किया, क्रिटिसिज्म तो किया ही सही, और इसको पूरे तरीके से उखाड़ के फेंक दिया। तो इन्होंने क्या काम किया, आइकोनोक्लास्ट बनने का काम किया। तो Raja Ram Mohan Roy was a iconoclast, ठीक है ना, जिन्होंने कि इस बिलीफ को तोड़ा कि भाई सती प्रथा जो है बहुत ही गलत चीज़ है, ठीक है ना। बात मेरी समझ में आ रही है ना, क्लियर हुआ। चलो अगले वाले पे आते हैं। अगला वाला अपने पास में वर्ड है होमिसाइड। होमिसाइड का मतलब होता है the crime of killing somebody deliberately. अच्छा, होम का मतलब जो होता है ना, होमी, होम हो गया, ठीक है ना, ये हमेशा किसको रेफर करता है, ह्यूमंस को रेफर करता है, ठीक है। तो ह्यूमंस को उसने रेफर कर दिया, और साइड का मतलब होता है किलिंग, ठीक है ना। क्या होता है साइड का मतलब, किलिंग। तो ये क्या हो गया, किलिंग यानी ह्यूमन, ठीक है ना। किसी को भी आप क्या करो, किल कर दो, यानी कि किसी को मार दो डेलिबरेटली, ठीक है ना, उसको हम क्या बोल देंगे, होमिसाइड बोल देंगे। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है एटिमोलॉजी। एटिमोलॉजी क्या होता है आपका, the study of the origin and history of the words and their meanings. अच्छा, जैसे मैंने आपसे कोई लैटिन वर्ड बोल दिया, ठीक है ना, मैंने आपसे क्या बोला, लेट से मैंने आपसे बोल दिया रेडियाई बोल दिया, ठीक है ना। क्या बोल दिया मैंने आपसे, रेडियस बोल दिया। अब जो रेडियस वर्ड है ना, ये इंग्लिश वर्ड नहीं है ये आपका, ठीक है। अब इसका जो प्लूरल बनेगा वो क्या बन जाएगा, रेडियाई बन जाएगा, ठीक है ना। क्या बन जाएगा, रेडियाई। तो ये जो है आपका, अब जैसे कि मैं जो ये आपका वर्ड मैंने आपके सामने लिखा है, मैं इसकी क्या करूँ, स्टडी करूँ पूरी की पूरी। अरे भाई ये वर्ड जो है ओरिजिन कहाँ पर हुआ, इसकी हिस्ट्री क्या क्या है, ये सारी की सारी चीज़ें जो है आप करोगे तो उसको हम क्या बोल देते हैं, एटिमोलॉजी बोलते हैं, ठीक है ना। किसी भी वर्ड की आप क्या करो, पूरी की पूरी हिस्ट्री देखो, ओरिजिन देखो, उसकी मीनिंग क्या है वो देखो, उसका प्लूरल कैसे बनेगा, ये सारी की सारी चीज़ें। तो ये किसमें आ जाती हैं, एटोमोलॉजी में आ जाती हैं, हमेशा याद रखना, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो अपने पास में कार्टोग्राफी। कार्टोग्राफी का मतलब होता है द आर्ट और द आर्ट और प्रोसेस ऑफ ड्रॉइंग और मेकिंग मैप्स, ठीक है ना। जो मैप्स बनाते हैं, उनको ड्रॉ करते हैं, जो पूरी की पूरी प्रोसेस होती है ना, या फिर जो आर्ट है, उसको हम क्या बोलते हैं, कार्टोग्राफी बोलते हैं, ठीक है ना। जैसे मैं यहाँ पर क्या करूँ, इंडिया का एक छोटा सा मैप बनाने की कोशिश करूंगा, तो जैसे को भाई इस तरीके से जो है इंडिया का मैप, थोड़ी सी मेरी आर्ट जो है बेकार है, बट इंडिया का मैप अगर आप बनाओगे तो उसको आप क्या बोलोगे भाई, कार्टोग्राफी कर रहा है ये, ठीक है ना। अच्छा, जो मैप बनाता है उसको हम क्या बोल देंगे, कार्टोग्राफर बोलते हैं, ठीक है ना। जो मैप्स को बनाता है उसको हम क्या बोल देते हैं, कार्टोग्राफर बोल देते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो भाई, अब अपने पास नेक्स्ट वर्ड है कार्निवोरस। कार्निवोरस का मतलब क्या होता है? जो कि ह्यूमन जो मीट्स को खाते हैं, ठीक है ना। अच्छा, ओमनीवोरस कौन होता है? जो हर्बल्स और फिर मीट जो है दोनों को खाता है, ठीक है ना। ओमनीवोरस क्या होता है? जो कि जो मीट होता है उसको भी खाता है और जो आपका वेजीज हैं, ठीक है ना, जो वेजिटेबल्स हैं उनको भी खाता है। अच्छा, इसके अलावा आपका हर्बीवोरस आता है, तो हर्बीवोरस क्या होता है? जो हर्ब्स को खाता है, ठीक है ना, हर्बीवोरस। अच्छा, वोरस का मतलब क्या होता है ना, जो खाने वाला है, ठीक है ना, वन हू ईट्स, ठीक है ना, वन हू ईट्स, इसको बोलते हैं वोरस। तो ये वोरस वोरस हो गया। अच्छा, ओमनी का मतलब ये होता है टू इन वन, ठीक है ना, टू इन वन होता है आपका ओमनी। कार्नी का मतलब होता है कहीं ना कहीं जो फ्लैश खाता है, ठीक है ना, फ्लैश ईटिंग होता है कार्नी का मतलब। हर्ब का मतलब होता है हर्ब्स, ठीक है ना। हर्ब्स तो आपको पता होगा, जो ग्रीन वेजीज हैं और आपकी लीव्स हैं, इन सबको हम बोलते हैं हर्ब्स, ठीक है ना। तो जो हर्बीवोरस होता है वो क्या खाता है भाई? ओनली जो आपका वेजीज वगैरह है, ठीक है ना, ग्रीन वेजिटेबल्स वगैरह। चलिए अगले वाले वर्ड पर आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो अपने पास में एसेटिक। एसेटिक का मतलब देखो क्या होता है, a person who lives in a simple and strict way, यानी कि जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल और स्ट्रिक्ट वे में रहता है विदाउट एनी फिजिकल प्लेजर, यानी कि वो फिजिकल प्लेजर कोई नहीं लेता है, स्पेशली फॉर रिलीजियस रीजन, ठीक है ना। रिलीजियस रीजन की वजह से वो कोई भी फिजिकल प्लेजर नहीं लेता है, यानी कि उनके पास में कोई प्लेजर का कोई सामान नहीं होता है। लेट से मैं आपसे बोलूँ बेड नहीं होता उनके पास कोई, ठीक है ना। आपने देखा होगा कई सारे साधु संत क्या करते हैं भाई, कुटिया बना करके, एक हट बना करके उसमें नीचे सोते हैं, ठीक है ना। तो उसको हम, उनको हम क्या बोलते हैं, एसेटिक बोलते हैं, ठीक है ना। और ये आपका मेनली किसकी वजह से, रिलीजियस रीजंस की वजह से, है ना, या फिर जो सोसाइटी से दूर रहते हैं, सोसाइटी से मिलना नहीं चाहते, किसी से ज़्यादा बात नहीं करना चाहते हैं ना, तो उनको हम क्या बोलते हैं, एसेटिक्स बोलते हैं, ठीक है ना। या फिर इनको आप, इनके अलग और सिनोनिम्स होते हैं, जैसे कि हर्मिट हो गया, मोंक्स हो गया और सेंट्स हो गया, ठीक है ना। हर्मिट आपका मेनली वो होते हैं जो कि रिलीजियस रीजन से तो है ही सही, लेकिन इसके अलावा वो लोगों से ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करते, ठीक है ना। अपने आप की जो है, अपने आप में जो वो एक किसी पर्टिकुलर चीज़ में अपना ध्यान लगाना चाहते हैं, चाहे वो आपके ब्रह्म हो जाए, ओम हो जाए, ठीक है ना, तो इनमें वो अपना ध्यान लगाना चाहते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने रहा मर्सिनरी। मर्सिनरी का मतलब होता है soldier who will fight for any country या ग्रुप दैट ऑफर्स पेमेंट, ठीक है ना। तो देखो एक तो होता है आपका सोल्जर, ठीक है ना। सोल्जर क्या होता है, किसी कंट्री का होता है, यानी कि वो एक साइड से लड़ेगा, ठीक है ना। अब लेकिन मर्सिनरी कौन होगा, मर्सिनरी होता है, ठीक है ना। जैसे लेट्स से ये इंडिया है और फिर ये है कोई और कंट्री एक्स वाई जेड, ठीक है ना। तो ये इंडिया हो गया, ये एक्स कंट्री होगी। अब एक पर्सन है, उसको क्या हुआ, एक्स कंट्री पहले कुछ पैसा देती थी, ठीक है ना, तो वो क्या करता था, यहाँ पे इंडिया के खिलाफ लड़ता था। लेकिन अब इंडिया ने क्या किया, उसको और पैसा दे दिया। अगर ये हंड्रेड रुपीज़ दे दी थी एक्स कंट्री, तो इंडिया ने क्या किया, उसको टू हंड्रेड रुपीज़ दे दिए। तो अब ये जो पर्सन है ना, वो क्या करेगा, इंडिया की तरफ से लड़ेगा, तो उसको हम क्या बोल देंगे, मर्सिनरी, ठीक है ना। इसका कोई ऐसा कुछ अगर मैं बात करूँ तो ये कुछ फेथफुल पर्सन नहीं होता है, ठीक है ना, बस जहाँ पैसा वहीं से काम करेगा। तो ये क्या करता है, who will fight for any country या ग्रुप दैट ऑफर्स पेमेंट, जो पेमेंट करेगा उसके लिए लड़ेगा, ठीक है ना। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है इनविंसिबल। इनविंसिबल का मतलब क्या होता है, too strong to be defeated या फिर चेंज, यानी कि जिसे हम हराया ना, जिसे कि हराया ना जा सके या फिर चेंज ना किया जा सके, ठीक है ना, उसको भी हम इनविंसिबल ही बोल देते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैं अगर आपसे बात करूँ तो जो एक्लस था, ठीक है ना, एक्लस था, एक्लस की पूरी की पूरी बॉडी कैसी थी, इनविंसिबल ही तो थी उसकी हील को छोड़ करके, ठीक है ना। ये बात मैंने आपको ईडीएम में बताई थी, जिन लोगों ने ईडीएम वाली क्लास देखी उनको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो यहाँ पे आपके सामने फैटालिस्ट। फैटालिस्ट का मतलब क्या होता है, person who believes that events are decided by fate. अब देखो फैटालिस्ट का मतलब क्या हो जाएगा, फेट आ रहा है ना यहाँ पर, फेट का मतलब क्या हो जाएगा, जो अपनी किस्मत पर ही सारी की सारी चीज़ें जो है ये बिलीव करता है कि सारे के सारे जो इवेंट्स है ना वो फेट की वजह से हो रहे हैं, कुछ ना कुछ फेट है यहाँ पर, उसकी वजह से सारी की सारी सारी चीज़ें जो है वो हो रही हैं और जो है वो कंट्रोल नहीं कर सकता किसी भी इवेंट को, ठीक है ना। तो फैटालिस्ट नहीं बनना है किसी को भी, ठीक है ना, आप में से किसी को भी फैटालिस्ट नहीं बनना है, अपने काम पर बिलीव रखना है, ठीक है ना, believe in karma yoga, all right. Krishna ji ने भी बोला है, अगर आपने आ, अगर मैं आपसे बात करूँ गीता की और इसके अलावा स्वामी विवेकानंद की बात करूँ तो उन्होंने भी कर्म योगा की पूरी पूरी बुक लिखी हुई है, ठीक है ना। तो आप लोग ये सारी सारी चीज़ें पढ़ा करो, बहुत बढ़िया है। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने कोनेश्वर। कोनेश्वर का मतलब होता है कि एक एक्सपर्ट होता है जो कि जो भी आपके मैटर्स है, जजमेंटल ब्यूटी हो गया, क्वालिटी हो गया, स्किल इन आर्ट हो गया, फूड हो गया, म्यूजिक हो गया, मतलब कि कोई ऐसा पर्सन जो कि एक्सपर्ट है किसी पर्टिकुलर चीज़ में, ठीक है ना। कोई पढ़ाने में एक्सपर्ट है, कोई क्वालिटी में किसी चीज़ की क्वालिटी को जज करने में एक्सपर्ट है, कोई खाना खाने में, कोई खाना खाने की जो क्वालिटी है उसको बताने में एक्सपर्ट है, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, कॉनोश्योर बोल देते हैं, ठीक है ना। किसी भी चीज़ में जो एक्सपर्ट होता है किसी स्किल में, उसको हम क्या बोलते हैं, कॉनोश्योर बोलते हैं, ठीक है ना। जैसे कि मैं अगर आपसे बात करूं तो अपने जो अपना खाना खजाना, खाना खजाना नहीं, जो अपना कुकिंग वाले कॉम्पिटिशन्स होते हैं ना, उसमें एक जज होता है, वो आकर के देखता है सबका खाना टेस्ट करके, तो उसको हम क्या बोलेंगे, ये कॉनोश्योर है, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो भाई एमनेस्टी। एमनेस्टी का मतलब देखो क्या हो जाएगा, एमनेस्टी का मतलब होता है an official statement that allows people who have been put into the prison for crimes against the state to go free. अच्छा, अब देखो अगर मैं आपसे बात करूं, जो आपको पता होगा जो क्षमादान होता है ना अपने इंडिया में, अगर मैं बात करूं जो जिन लोगों को फांसी वगैरह की सज़ा हो जाती है उन्हें क्षमादान कौन देता है, प्रेसिडेंट देता है, ठीक है ना। तो एक ऐसा डॉक्यूमेंट, एक ऐसा जो है ऑफिशियल स्टेटमेंट या फिर डॉक्यूमेंट जो कि अलाउ कर दे जो पीपल अपना प्रिजन में पड़ा हुआ है उसके क्राइम के अगेंस्ट और वो फ्री हो जाए, ठीक है ना। कोई ऐसा जो है ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होना चाहिए, एक ऐसा ऑफिशियल स्टेटमेंट होना चाहिए, ठीक है ना। तो आपको पता ही अपना प्रेसिडेंट अगर जो है, अब अगर वो चाहें तो किसी भी प्रिजन को क्या दे सकते हैं, अगर उसको यहाँ पर फांसी की सज़ा हुई है, यानी कि उसको हैंग टिल डेथ की सज़ा हुई है, तो उसकी फांसी की सज़ा हटा करके उसको क्या कर सकते हैं, उसको फ्री कर सकते हैं, यानी, यानी कि पूरा का पूरा फ्री नहीं, लेकिन उसको यहाँ पर हैंग की सज़ा हटा करके उसे आजीवन कारावास की सज़ा दे सकते हैं ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें। चलिए भाई अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, सेनेक्योर। सेनेक्योर का मतलब क्या होता है, job that you are paid for even if even though it involves little या फिर नो वर्क। अच्छा, आप अगर गवर्नमेंट जॉब में चले गए तो लेट से आपने क्या किया भाई, आप ये सोच के जा रहे हो कि गवर्नमेंट जॉब में मुझे कुछ काम तो करना नहीं है और मुझे पेड भी बढ़िया किया जाएगा, ठीक है ना। लेकिन ऐसा है नहीं, गवर्नमेंट जॉब में भी आपको खूब बढ़िया तरीके से जो है काम करवाया जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। गवर्नमेंट जॉब में भी काम होता है, ठीक है। ये जो अंदर आपने सोच के रखा है गवर्नमेंट जॉब में जाऊंगा मैं काम नहीं करूंगा, तो ये सब नहीं है, ठीक है ना। काम करना पड़ेगा और बहुत ही ईमानदारी से करना पड़ेगा, ठीक है ना।
तो खैर लोग क्या सोचते हैं, गवर्नमेंट जॉब क्या होती है, एक साइनोक्योर होती है, ठीक है ना। साइनोक्योर क्या होती है, एक जॉब जिसमें कि आपको पे तो करा जाता है लेकिन उसमें कोई ना के बराबर काम होता है नहीं, बहुत ही कम काम होता है, ठीक है ना। तो ऐसी कोई खास जॉब है नहीं, खैर छोड़ के कि अगर आप अंबानी जी के यहाँ लग जाओ, ठीक है। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला जो अपना क्वेश्चन तो नहीं, नेक्स्ट वाला जो हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, वर्ड हो जाएगा, है ना। आ, देखो नेक्स्ट वाला वर्ड क्या है अपने पास में, पॉलीग्लॉट, ठीक है ना। पॉलीग्लॉट का मतलब देखो क्या होता है, पॉलीग्लॉट होता है पर्सन who knows या फिर uses writes in more than one language. देखो ग्लॉट का मतलब क्या होता है, जो कि एक ग्लॉट का मतलब होता है कोई ऐसा जो जिसे हम लिखा लिख सकें या फिर हम उसे बोल सकें, ठीक है ना, मतलब यूज़ कर सकें अच्छे से, उसे राइट भी कर सकें, उसे बोल भी सकें, है ना, स्पीक भी कर सकें, उसे हम जो है एक अपनी तरीके से उसको बहुत ही आसानी से बोल सकें, यूज़ कर सकें, है ना। तो उसको हम क्या बोलते हैं, ग्लॉट बोलते हैं। Now poly का मतलब क्या हुआ, एक से ज़्यादा, यानी कि एक से ज़्यादा लैंग्वेज को जो पर्सन जानता हो या फिर उसको यूज़ करता हो, लिखता हो, उसमें स्पीक करता हो, बोलता हो, है ना, तो उसको हम क्या बोल देंगे, पॉलीग्लॉट बोल देंगे, ठीक है ना। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा ये मेनली ना इसका रेफर करता है स्पीक करने पे, ठीक है ना, मेनली स्पीक करने पे रेफर करता है, लेकिन ऐसा देखा गया एग्जामिनेशन में आपका कहीं ना कहीं जो अगर मैं बात करूँ सिनोनिम्स की, ठीक है ना, तो सिनोनिम्स से आपको कहीं ना कहीं राइट करने का, यूज़ करने का भी मीनिंग आ जाता है, ठीक है। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा। आ, देखो भाई नेक्स्ट वाला वर्ड है ये, नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा प्लूटोक्रेसी। देखो प्लूटोक्रेसी क्या होता है कि government by the richest people of a country, यानी कि किसी देश के सबसे ज़्यादा जो अमीर लोग हैं ना, वही गवर्नमेंट को चलाने लग जाएं। जैसे कि इंडिया में सबसे ज़्यादा अमीर कौन है भाई, अंबानी जी हैं। अब क्या हो कि अंबानी जी ही गवर्नमेंट चलाने लग जाएं, पूरे के पूरे जो है जियो ही जियो दिखे आपको हर जगह, है ना, Jio scheme, Jio scheme, Jio धन धनाधन स्कीम चल रही है हर जगह, तो उसको हम क्या बोल देंगे भाई, ये तो प्लूटोक्रेसी है। अच्छा प्लूटो पता है आपको, प्लूटो एक कार्टून कैरेक्टर है जो कि बहुत ज़्यादा अमीर था, ठीक है ना। उसका जो अगर मैं बात करूँ ओनर प्लूटो का, तो वो बहुत ज़्यादा रिच था, ठीक है ना। तो आप इसको इस तरीके से समझ सकते हो, जो प्लूटोक्रेसी होती है उसमें जो गवर्नमेंट किसकी हो, रिचेस्ट पीपल ऑफ कंट्री की हो, ठीक है ना। अंबानी जी और बिरला जी मिलकर क्या करते हैं भाई, पूरे देश को चलाने लग जाए तो वो क्या हो जाएगा, प्लूटोक्रेसी हो जाएगा, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं ऑर्निथोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी क्या होता है आपका, बर्ड्स की स्टडी को हम बोलते हैं ऑर्निथोलॉजी, ठीक है ना। और जो बर्ड की स्टडी करता है उसको हम क्या बोल देंगे, ऑर्निथोलॉजिस्ट, ठीक है ना। लॉजिस्ट मैं आपके लिए ऐड कर देता हूँ, बाकी आपका ऑर्निथो एज it is रहेगा, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। अच्छा देखो मैं चीज़ों को जो है बहुत ही जल्दी कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ, जिससे कि आपका जो है टाइम वेस्ट ना हो। मुझे पता है टाइम की वैल्यू कितनी है आपके लिए इस समय, और मैं सारी की सारी चीज़ें, अब जितने भी आपके लेक्चर आ रहे हैं आप देख रहे हो कि बहुत ही ज़्यादा टाइम सेविंग मैनर में आपको सारे के सारे लेक्चर कराए जा रहे हैं, क्योंकि आपके लास्ट टाइम है और मैं नहीं चाहता कि आप जो है अपना टाइम बहुत ही ज़्यादा वेस्ट करो, ठीक है ना। चलो अब देखो ऑबिचुरी क्या होता है आपका, नोटिस ऑफ समबडीज डेथ, यानी कि कोई क्या हो ऑबिचुरी, कोई आ, कोई पर्सन खत्म हो गया तो उसका जो नोटिस होता है ना, हमें पता जाता है कि ये खत्म हो गया वो खत्म हो गया, तो हम क्या बोलते हैं वही ऑबिचुरी बोल रहे होते हैं। With his life and achievement, यानी कि उसमें आपका क्या होता है ना, उस नोटिस के अंदर उनकी लाइफ में उन्होंने क्या अचीव किया है वो भी होता है। और आपने देखा उसमें ये बोलते हैं ना कि इतने साल से लेकर के इतने साल तक ये जिए हैं, ठीक है ना। तो वो भी आपका क्या होता है इस नोटिस के अंदर होता है, ऑबिचुरी के अंदर, ठीक है ना। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। अगले वाला जो अपना वर्ड है वो है मोनार्की। अब देखो आपका ऑलिगार्ची हो गया, ऑलिगार्ची में ग्रुप ऑफ पीपल जो है गवर्नमेंट को चलाते हैं।
देन मैंने आपको क्या बताया, प्लूटोक्रेसी बता दिया। प्लूटोक्रेसी में क्या होता है, रिच लोग जो है पूरी गवर्नमेंट को चलाते हैं। मोनार्की, मोनार्की क्या होता है, system of government by the king और अ क्वीन। अच्छा, ब्रिटेन में क्या अभी आपका, ब्रिटेन में जैसे कि रानी जी बैठी हुई है अभी भी, ठीक है, तो उसको क्या बोल देंगे भाई, वो अपना मोनार्की है, ठीक है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, मोनार्की। अच्छा, अब अगले वाले वर्ड पे आते हैं, मोनार्की याद रहेगा क्या आपको? इसको अगर आप याद करना चाहो तो ऐसे कर लो भाई, मोना जो है वो क्वीन बन गई और वो ये मोनार्की हो गई, ठीक है ना। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। अच्छा, ये नॉनसेंस टाइप की चीज़ थी लेकिन याद करने के लिए थोड़ी सी बेनिफिशियल रहेगी, ठीक है ना। अच्छा, इटिनेररी काफ़ी बढ़िया वर्ड है और बहुत बार पूछा गया, बहुत बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड। इटिनरेरी का मतलब होता है plan of a journey including the route and the places you will visit, यानी कि आप कहीं जाने से पहले क्या करते हो, लेट से आपने क्या किया, ये रोड विजिट का प्लान बनाया कहाँ के लिए, गोवा के लिए, ठीक है ना। तो अब आप क्या करोगे, गोवा जाने के लिए आप पहले तो रूट देखोगे उसका कि अरे भाई मुझे इस रूट से जाना है, फिर आप ये सोचोगे अरे ठीक है यहाँ पर जो है पेट्रोल पंप कहाँ कहाँ पर है, फिर वहाँ पर मैं जो है रुकूंगा, ये सारी की सारी चीज़ें, ठीक है ना। फिर इसके बाद में आप जो है गोवा जाकर के कहाँ पर घूमोगे, वो सारे के सारे प्लेसेस आप देख के रखते हो अपने पास में, ठीक है ना। तो उसको हम क्या बोलते हैं, पूरे के पूरे प्लान को, ये जो आपका जर्नी का प्लान है उसको हम क्या बोल देते हैं, एटिनेरेरी बोल देते हैं। क्या बोलते हैं, एटिनेरेरी, ठीक है ना, याद रहेगा हमेशा। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो, इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट क्या होता है आपका, person not having enough to pay what he owes, यानी कि किसी ने क्या किया भाई, लोन तो ले लिया, जैसे विजय माल्या ने ले लिया लेकिन अब चुका नहीं पा रहे हैं, तो उसको हम क्या बोल देंगे, इंसॉल्वेंट बोल देंगे, या फिर आपका इसको बैंकरप्ट भी बोलते हैं, ठीक है ना। क्या बोलते हैं, बैंकरप्ट भी हम इसको बोल रहे होते हैं, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं फटाफट से। देखो भाई नेक्स्ट वाला वर्ड ये हो जाएगा इंपोस्टर। देखो भाई इम्पोस्टर का मतलब होता है person who pretends to be somebody else in order to trick people, यानी कि कोई क्या हो भाई, कुछ हो कुछ और और लोगों को दिखाए कुछ और, ठीक है ना, उसको हम क्या बोल देते हैं, इम्पोस्टर, यानी कि नकली आदमी। जैसे अगर मैं आपसे बात करूं विजय माल्या, विजय माल्या के पास भाई पैसा तो कुछ नहीं था, लेकिन उन्होंने बैंक को दिखाया कि अरे भाई मैं तो बहुत बड़ा आदमी हूँ, मेरे पास में ये कंपनी वो कंपनी, और वो थे सच में कुछ और ही, ठीक है ना, फ्रॉड निकले वो तो। तो ये क्या किया उन्होंने, ट्रिक कर लिया, ठीक है ना, एक तरीके से जो लोगों को ट्रिक करने के लिए अपने आप को वेश बदल दे या फिर प्रिटेंड करे, उसको हम क्या बोलते हैं, इंपोस्टर बोलते हैं। अच्छा, इसका जो मेनली यूज होता है, काम होता है लोगों को फ्रॉड करना, ठीक है ना, फ्रॉड करने से ये जो आपका रिलेटेड होता है, ठीक है ना। इस बात को भी थोड़ा सा याद रख लेना। बाकी अगले वाले अपने वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो अपने पास में ऑनोरेरियम। ऑनोरेरियम का मतलब होता है payment made for somebody's professional services या फिर a fee paid for nominally free service. अच्छा, जैसे आपने क्या देखा होगा, लेट से क्या हुआ कि आपने किसी की आपने प्रोफेशनल सर्विसेज ली, लेट से क्या हुआ, प्रोफेशनल सर्विसेज में आपका क्या आ जाएगा, कोई आपके यहाँ टेक्नीशियन ने विजिट किया, ठीक है ना, किसी टेक्नीशियन ने विजिट किया, तो अब आप क्या करोगे सर कि आप उसकी जो उसने टेक्नीशियन ने विजिट किया, अब लेट से आपकी टीवी खराब हो गई, अब आपको तो पता नहीं है भाई टीवी में क्या हुआ, लेकिन उसने आकर के बस जो केबल निकली हुई थी ना, उस केबल को ही लगा दिया वापस। केबल जो निकली थी उसने बस उस केबल को लगा दिया और आपको पता नहीं थी ये बात, तो है तो भाई वो टेक्नीशियन, अब उसने वो तो यही कहेगा भाई पैसे लाओ, है ना, तो मिनिमम चार्ज आपसे वो थ्री हंड्रेड तो लेके चला ही जाएगा, ठीक है ना, उस केबल को लगाने की। बाकी ये बहुत ज़्यादा होता है, फाइव हंड्रेड मिनिमम होता है वैसे, लेकिन थ्री हंड्रेड से कम वो लेगा नहीं, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, उसका ऑनरेरियम हो गया। चलिए खैर अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपके सामने गलीबल। गलीबल का मतलब क्या हो जाएगा, easily tricked because of doing, because of being too trusting. क्या होता है ना, कई सारे लोग होते हैं जो कि बहुत जल्दी विश्वास कर लेते हैं, तो उनको क्या किया जाता है, लूट लिया जाता है अच्छी जल्दी से, ठीक है ना, ईजिली ट्रिक हो जाते हैं, तो उसको हम क्या बोल देंगे, गलीबल बोल देंगे, ठीक है ना।
अच्छा, अब अगर मैं इसमें बात करूँ आपसे एग्जांपल की तो क्या हो जाएगा, लेट्स से ये कोई ए पर्सन है, ये बी पर्सन है। अच्छा, ए पर्सन क्या करता है, ए पर्सन के पास में पैसा है नहीं, बी पर्सन के पास में खूब सारा पैसा है, लेकिन ये क्या करता है, बिलीव ज़्यादा जल्दी से कर लेता है, ठीक है ना। अच्छा, ऐसा समझ लो अगर आपने वो मूवी देखी होगी ना हेरा फेरी, तो ये है अपने राजू जी, ठीक है ना, और ये है जो आपका दूसरा वो छोटा वाला था ना जो स्कीम में पैसा लगाने के चक्कर में था, ये है वो। और ये क्या करता है, राजू पैसे ले लेता है सबके, ठीक है ना, और फिर ये फ्रॉड करके चला जाता है, यानी कि ईजिली ट्रिक कर लेता है। तो ये जैसे ट्रिक किया जा रहा है ना, ये क्या है भाई, गलीबल है, यानी कि बाबू राय, बाबू राव आपटे थे ना जो, वो क्या थे, गलीबल थे। ऑल राइट, अगले वाले पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो, वेट अ सेकेंड, तो अगले वाले वर्ड पे आते हैं भाई। देखो ये आपके सामने अगला वर्ड जीनोसाइड। जीनोसाइड का मतलब होता है the murder of a whole race और अ ग्रुप ऑफ पीपल, यानी कि पूरा का पूरा जो है जीन। अब देखो ऐसे समझ लो, साइड का मतलब मैंने आपको बताया क्या होता है, मर्डर होता है, फिर किलिंग होता है, ठीक है ना। क्या होता है आपका साइड का मतलब किलिंग होता है। नाउ जीनो का मतलब क्या हो जाए, पूरा का पूरा जीन, ठीक है ना, पूरा का पूरा जो जीन है, वंश है, वो पूरा का पूरा खत्म कर दिया जाए, ठीक है ना। तो पूरा का पूरा जो रेस है उसे खत्म कर दो तो उसे हम क्या बोल देंगे, जीनोसाइड, ठीक है ना। अच्छा, जैसे अगर मैं बात करूँ आपसे यहाँ पर जो उइघर मुस्लिम्स है ना, उइघर मुस्लिम्स, उनका क्या किया जा रहा है, जीनोसाइड किया जा रहा है एक तरीके से, कहाँ पर, चाइना में, ठीक है ना। बहुत ही मतलब एक ज्वलंत मुद्दा है ये, ठीक है ना। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। अगले वाला जो हमारा वर्ड है, नेक्स्ट वाला वर्ड देखो ये रहा आपके सामने, फेमिनिस्ट। फेमिनिस्ट आपने वर्ड बहुत बार सुना होगा, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए होता क्या है feminist. A person who supports the belief that women should have the same right and opportunities as man, ठीक है ना। जो पर्सन ये बिलीव करता है कि जो वुमेन्स हैं उनके राइट सेम होने चाहिए, अपॉर्चुनिटीज सेम होनी चाहिए, किसके तरीके से, जो मैन होते हैं, ठीक है ना, उसको हम क्या बोल देते हैं, फेमिनिस्ट बोल देते हैं, ठीक है ना। ये बात समझ में आती है क्या सबको, क्लियर है? अगले वाले वर्ड पे आएंगे फटाफट से। ये रहा आपका इफेमिनेट। इफेमिनेट का मतलब क्या होता है ना, लुकिंग या फिर बिहेविंग साउंडिंग लाइक वुमन या फिर गर्ल। अच्छा, कुछ लोग होते हैं जो कि, जो कि दिखने में थोड़े से वुमनिश होते हैं, ठीक है ना, गर्लिश टाइप के होते हैं, और उनका जो बिहेवियर होता है वो भी गर्लिश होता है, और वो ना उनका साउंड भी वो वुमन की तरह करते हैं, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, इफेमिनेट बोल देते हैं, ठीक है ना। अच्छा, इसका मतलब ये ज़रूरी नहीं कि उस वो जो बॉय होगा वो आ, आप बोलना चाहो उसको गे, ठीक है ना, तो ज़रूरी नहीं है वो बॉय गे ही होगा, ठीक है ना, बट उसका जो बिहेवियर है, लुक वो जैसा दिखता है, ठीक है ना, उसकी साउंड जो है वो आ, एक गर्ल की तरह होता है, ठीक है ना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो हंड्रेड परसेंट जो है गे ही होगा, ठीक है ना, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। चलो अगले वाले पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड ये रहा क्रेडिबल। क्रेडिबल का मतलब क्या होता है, that can be believed और ट्रस्टेड, यानी कि जिस पर आप क्या कर सको, ट्रस्ट कर सको, जो क्रेडिबल हो, यानी कि जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी हो, कोई अगर बात बोले तो उस पर हम बिलीव हो जाए, ठीक है ना। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड ये रहा आपके सामने आर्काइव्स। आर्काइव्स का मतलब क्या होता है, collection of historical historical documents या फिर records of a government, family और अ प्लेस और अ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि आपका कुछ कलेक्शन हो, जैसे कि कुछ डॉक्यूमेंट्स हो गए, कुछ रिकॉर्ड हो गए, गवर्नमेंट का रिकॉर्ड हो गया, फिर आपका फैमिली के कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, या फिर कोई ऑर्गेनाइजेशन कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं, उनका कोई पूरा का पूरा जो कलेक्शन है, ठीक है ना, उनको हम क्या बोलते हैं, आर्काइव्स बोलते हैं। अच्छा, आर्काइव्स आपका वो भी होता है जहाँ पर आपकी कलेक्शन जो है डॉक्यूमेंट का वो रखते हो, उसको भी हम आर्काइव्स बोलते हैं, ठीक है ना। तो इन दोनों चीज़ों में थोड़ी सिमिलरिटी है, याद रखना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी क्या होता है, the study of human race specially of its Origin, development, customs and beliefs. यानी कि आप क्या करो, पूरी की पूरी जो ह्यूमन रेस है ना उसकी स्टडी करो, फिर आप क्या देखो इसमें कि जो ओरिजिन कहाँ से हुआ ह्यूमन रेस का, फिर इसका डेवलपमेंट कैसे कैसे हुआ, पहले ये जो है चिंपांजी की तरह घूमते थे ह्यूमंस, फिर जो है धीरे धीरे जाकर क्या हुआ, ये ह्यूमंस बन गए हैं, ठीक है ना, इस तरीके से। और फिर इनका क्या कस्टम्स हुए, फिर उनके क्या बिलीव्स हुए, क्या इन्होंने किन भगवान की पूजा करनी शुरू करी, ये सारी की सारी चीज़ें। तो ये पूरा का पूरा किसमें आ जाता है आपका, एंथ्रोपोलॉजी में आ जाता है, ठीक है ना। समझ में आ रही है ना बात, फटाफट से हाँ बोलो, ठीक है ना। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा। अच्छा, सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना, ठीक है ना, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, सो that आपको ऐसे ही सेशंस में और भी अच्छे अच्छे लेके आ पाऊँ, ठीक है ना। चलो भाई, अब देखो ये है एनार्की। एनार्की का मतलब देखो भाई क्या होता है, ध्यान से देखना जरा। Situation in a country organisation in which there is no government या फिर ऑर्डर या फिर कंट्रोल। क्या हो जाए ना कि कोई ऐसी सिचुएशन आ जाए किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, किसी कंट्री के अंदर, जहाँ पर मतलब कोई भी गवर्नमेंट ही ना हो, यानी कि वहाँ पर कोई ऑर्डर नहीं है, वहाँ पर कोई लॉ नहीं है, ठीक है ना, रूल ऑफ लॉ ही नहीं है, वहाँ पर कोई कंट्रोल नहीं है, रूल्स नहीं है, रेगुलेशंस नहीं है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एनार्की बोलते हैं, ठीक है ना। जिस तरीके से अगर मैं आपसे बात करूँ, जब ये आपका सीरिया पर क्या हुआ था, सीरिया पर हमला वगैरह हो रहा था ना, तो उस टाइम पर क्या हो गया, पूरी गवर्नमेंट कुछ नहीं था वहाँ पे, तो कोई ऑर्डर कंट्रोल नहीं था, तो लोग उठा करके बंदूक, मतलब बड़ी बड़ी ए के फोर्टी सेवन जैसी बंदूकें उठा करके नॉर्मल पीपल घूम रहे थे वहाँ पे, ठीक है ना। तो ये सब हो जाता है आपका अनार्की। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। अगले वाला जो अपना वर्ड है एमनेशिया। एमनेशिया का मतलब होता है मेडिकल कंडीशन में समबडी पार्टली या फिर कंप्लीटली लूजेस हिज या हर मेमोरी, ठीक है ना। यानी कि इस केस में क्या होता है, लोग अपनी मेमोरी को भूल जाते हैं, यानी कि उनको याद नहीं रहता कंप्लीटली या फिर पार्शियली, ठीक है ना। जरूरी नहीं है कि उनको पूरी की पूरी मेमोरी भी जा सकती है या फिर थोड़ी थोड़ी मेमोरी भी जा सकती है, ठीक है ना। उसको उन दोनों केसेस में हम क्या बोलते हैं, एमनेशिया बोल रहे होते हैं, ठीक है ना। क्या बोलते हैं हम दोनों ही केसेस को, एमनेशिया। ऑलराइट, अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपका आर्कियोलॉगिन, ठीक है ना। आर्कियोलॉगिन क्या होता है आपका, the study of culture of the past and of period of history by examining the remains of buildings and object found in the ground. अच्छा, जो आपने देखा होगा कई सारे एक्सकवेशन साइट आपने पढ़ी होंगी, ठीक है ना। क्या पढ़ी होंगी, एक्सकवेशन साइट्स पढ़ी होंगी, जैसे कि आपका हड़प्पन सिविलाइजेशन हो गया है ना, फिर आपका मोहनजोदारो है, हड़प्पन सिविलाइजेशन में, ये सारी की सारी चीज़ें। तो यहाँ पर आप मतलब क्या हुआ, यहाँ पर जितनी बिल्डिंग्स थी, ऑब्जेक्ट वगैरह बच गए थे, है ना, जैसे कि आपका महादेव की जो पिक्चर थी वहाँ पर, तो ये सारी की सारी चीज़ें। तो इससे क्या हुआ कि हमने पूरा का पूरा जो अपना कल्चर था वहाँ का, वहाँ का जो भी पीरियड था, वहाँ का लोग कैसे रहते थे, वहाँ की सारी की सारी चीज़ें हमने क्या किया, पता लगाई, है ना, स्टडी करी हमने उन सारी की सारी चीज़ों की। तो उसको हम क्या बोलेंगे, आर्कियोलॉजिन बोलेंगे, ठीक है ना। क्या बोलेंगे, आर्कियोलॉजिन, ठीक है ना। समझ में आ गया अच्छे से। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है एक्वाटिक। एक्वाटिक का मतलब क्या होता है, ग्रोइंग और लिविंग इन या नियर वाटर, ठीक है ना। क्या होता है, कहीं आप क्या हो, पानी के, देखो एक्वाटिक का एक मतलब समझना, आप पानी के अंदर ग्रो कर रहे हो, लिव कर रहे हो, या फिर उसके पानी के आसपास कर रहे हो, तो ये सारी की सारी चीज़ें एक्वाटिक में आ जाती हैं, ठीक है ना। एक्वाटिक एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए, कोई भी चीज़ एक्वाटिक हो जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं, वो पानी के आसपास है या फिर पानी के अंदर है, ठीक है। अगले वाले वर्ड पे आते हैं फैनेटिक। फैनेटिक का मतलब होता है preparation extremely enthusiastic about one's belief, यानी कि आप क्या करो भाई, किसी के जो किसी का कोई बिलीफ है उसके बारे में बहुत ही ज़्यादा एंथुसियास्टिक हो। जैसे कि लेट्स से अगर मैं आपसे बात करूं।
तो ये जो थे अपने आ, कई सारे आपने रिलीजियस जो है गुरुज़ को देखा होगा, ठीक है ना। तो उसमें जो लोग होते हैं ना उनके ऊपर जो है उनका बिलीफ बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा इंथुजियास्टिक होते हैं लोग, है ना, तो उसको हम बोल देंगे फैनेटिक, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा, कहाँ चला गया भाई, ये देखो अगला वर्ड, अगला वाला जो वर्ड है वो आपके सामने ये रहा कि एक्सटेम्पोर, ठीक है ना। एक्सटेम्पोर क्या होता है आपका, अनदर स्पोकन या फिर done without any previous thought या फिर प्रिपरेशन। अच्छा, अब जैसे कि मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ, let's say मैंने क्या किया, मैं स्पीच देने गया कोई, ठीक है ना, मैं क्या गया, मैं कोई स्पीच देने गया और मैंने से ना वो मैंने पहले से कोई स्पीच जो है प्रिपेयर करी नहीं है। बस क्या हुआ ना कि मेरे सामने कोई बैठे हुए थे, उन्होंने बोला अरे सर आप जाकर के क्या करो, स्पीच दे दो इन बच्चों को। तो मैंने कोई प्रीवियस प्रिपरेशन नहीं करी, इससे पहले मेरा कोई थॉट नहीं था, मुझे पता ही नहीं था कि ये लोग मुझे बुला लेंगे, है ना। लेकिन मैंने जाकर क्या किया, वहाँ पर जाकर के पूरा जो है स्पीच दे डाला। तो उसको मैं क्या बोल दूँगा, ये मेरा क्या होगा, एक्सटेम्पोर होगा, ठीक है ना। क्या होगा ये मेरा एक्सटेम्पोर। ऑलराइट, समझ में आ रहा है ना। जो चीज़ आप पहले कोई प्रिपेयर ना करो या फिर कोई भी चीज़ ना करो, आप क्या करो, ये विदाउट किसी चीज़ के आप वो चीज़ दे रहे हो पहली बार, ठीक है। अगले वाले वर्ड पर आते हैं, एमिग्रेंट। एमिग्रेंट का मतलब होता है अदर या फिर a person who leaves his country to live in the another, यानी कि कोई पर्सन अपनी कंट्री को छोड़ करके, जैसे ये क्या है भाई, ये है मेरा प्यारा भारत देश और ये है कोई दूसरी कंट्री, ठीक है ना, ये है दूसरी कंट्री कोई एक्स। अब क्या हुआ, यहाँ पर कोई पर्सन रहता है और वो ये छोड़ करके इस कंट्री में चला जाए, तो ये क्या हो जाएगा, इमिग्रेंट हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, ये अपना इमिग्रेंट हो जाएगा। अच्छा, अब क्या हो, इस एक्स पर्सन में रहने वाला कोई पर्सन पी है और ये उठ करके इंडिया में आ जाए काम करने के लिए, ठीक है ना, तो उसको हम क्या बोल देंगे, इमिग्रेंट बोल देंगे। हमारे लिए क्या होगा, इमिग्रेंट होगा ये हमारे लिए, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, ये इमिग्रेंट हो जाएगा, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है ना मेरी, क्लियर हुआ। चलो अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला जो वर्ड है साइनिक। साइनिक का मतलब क्या होता है, someone who is critical of the motive of others. अच्छा, अब आप जब प्रिपरेशन आपने स्टार्ट करी होगी, चाहे आपने सीजीएल की करी है, कोई भी आपका एग्जामिनेशन है, CHSL हो गया, SSC हो गया, है ना, अगर आपने SSC की प्रिपरेशन स्टार्ट करी है तो जो आपके रिलेटिव्स है ना, वो क्या बोल रहे होंगे, अरे तुम क्या कर रहे हो इतने टाइम से, क्या प्रिपरेशन चल रही है तुम्हारी, क्या क्या रहे हो ग्रेजुएशन के बाद से, है ना। तो वो लोग क्या हैं, वो आपके लिए साइनिक हो जाएंगे, ठीक है ना। Someone who is critical of the motive of others, यानी कि उन्हें ये तो नहीं पता कि आपके मोटिव क्या है, भले ये नहीं पता होगा कि भाई SSC की अभी तक जो है एग्जामिनेशन की डेट नहीं आई है या फिर ये सारी की सारी चीज़ें चल रही हैं, ये नहीं उन्हें पता होगा, लेकिन आपकी वो क्रिटिसिज्म जरूर करेंगे, ठीक है ना। तो उनको हम क्या बोल देते हैं, साइनिक बोल देंगे, ठीक है ना। समझ में आ गई बात। तो इन सब बातों पर कभी भी आपको ध्यान नहीं देना चाहिए, ठीक है ना। आपका जो गोल है, कभी भी पीयर प्रेशर में मत आना, ठीक है ना। हमेशा अपने गोल पर फोकस रहो, ठीक है। ऑल राइट, अगले वाले वर्ड पर आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने बायोग्राफी। बायोग्राफी आपको पता ही होगा क्या होता है ना, कोई पर्सन जो है किसी की लाइफ के ऊपर कोई बुक जो है लिखी गई हो, लेकिन आप बात समझना बायोग्राफी क्या है। लेट्स से क्या है कि महेंद्र सिंह धोनी है, ठीक है ना, एम एस धोनी है, इनके ऊपर जो बुक है ना, इनकी लाइफ के ऊपर, इनके ऊपर जो बुक है वो किसी और ने लिख दी, ठीक है ना, इसके जो राइटर है वो कोई और है, लेकिन लाइफ किसकी है, महेंद्र सिंह धोनी की है। तो वो बुक क्या होगी, बायोग्राफी ऑफ धोनी होगी, ठीक है ना। लेकिन अब क्या हो भाई, मैं हूँ, ठीक है ना, मैं हूँ भाई, मैं हो गया। अब मैंने क्या किया, अपनी बायोग्राफी मैं खुद ही लिखने बैठ गया, तो ये क्या हो जाएगा, ऑटोबायोग्राफी हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, ये मेरी ऑटोबायोग्राफी, मतलब मैंने खुद की बायोग्राफी खुद ही लिख डाली है, ठीक है। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है नोटोरियस। नोटोरियस का मतलब होता है well known for being bad. अच्छा, कुछ लोग होते हैं, देखो दुनिया में ना दो टाइप के लोगों को बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जाना जाता है। एक तो जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा अच्छा काम किया हो, ग्रेट लोग हों, और दूसरे जो नोटोरियस लोग हो, ठीक है ना, जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा खराब काम किया हो लेकिन उनका नाम भी जाना जाता है, ठीक है ना, बहुत गंदे नाम के लिए। जैसे कि लेट्स से मैं अगर आपसे नोटोरियस में नाम करूँ तो हिटलर है, हिटलर का नाम बहुत है लेकिन इसने क्या किया भाई, खराब था ये, है ना। और ग्रेट में अगर मैं आपसे बात करूँ महात्मा गांधी, महात्मा गांधी कितना ज़्यादा नाम है, वही वाज अ ग्रेट पर्सन, है ना। तो ये क्या हो जाएगा आपका नोटोरियस का मतलब well known for being bad. Alright, अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जो वर्ड है क्लेप्टोमेनिया। क्लेप्टोमेनिया का मतलब क्या हो जाता है, a mental illness in which somebody has a strong desire which they can not control to steal things. यानी कि आपको चुराने की आदत लग जाए ना तो उसका मतलब क्या हो जाएगा, क्लेप्टोमेनिया। अच्छा, ऐसे ऐसे याद कर लो कि मैनिया तो होता है आपका आदत, ठीक है ना, ये तो आपकी इलनेस होगी, ठीक है ना, क्या होगी आपकी इलनेस होती है, ठीक है ना, ये एक तरीके की क्या होती है आपकी इलनेस होती है, मेंटल इलनेस। तो इस अब देखो क्लेप्टो को इस तरीके से याद कर लो, हर चीज़ को लपेटना है, जो भी सामने आया उसको क्या करना है, लपेट लेना है, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा, ये मेंटल इलनेस होती है आपको चोरी करने की, ठीक है ना, क्लियर है। और ये ना इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि कोई इंटेंशन होती है किसी की पहले से, कुछ लोगों को ना ये बीमारी होती है, यानी कि उन्हें कोई चीज़ जो है सामने दिख गई तो उनको अपनी पॉकेट में डालनी डालनी है, यानी कि उसको लपेटना ही लपेटना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, क्लेप्टोमेनिया हो जाएगा, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने हर्मिट। हर्मिट मैंने आपको बता रखा है कि एक पर्सन जो क्या करे रिलीजियस रीजन की वजह से एक सिंपल लाइफ जिए और फिर ज़्यादा लोगों से कोई बात ना करे, ठीक है ना। ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा। आ, देखो नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा एपिक्योर। एपिक्योर का मतलब क्या होता है, पर्सन हु एंजॉयज फूड या drink of high quality and knows a lot about it. अच्छा, जैसे कि क्या हुआ, आ, मैंने क्या किया भाई, लेट्स से दो फ्रेंड हैं, दोनों बैठे हुए हैं, ठीक है ना, एक फ्रेंड ए है एक फ्रेंड बी है। अच्छा, अब जो है ड्रिंक मंगाई गई, अब बी वाला जो फ्रेंड है वो ड्रिंक करता नहीं है, ए वाला जो फ्रेंड है वो बढ़िया ड्रिंक करता है, सब कुछ करता है। तो उसे पता है, उसने कहा भाई लेके आओ जरा माल्ट लेके आओ, ठीक है ना, मेरे लिए इसकी वीट माल्ट लेके आओ। तो उसका मतलब क्या है, इसको क्या है भाई, सारी की सारी चीज़ें पता है, है ना, उसको ड्रिंक के बारे में पता है। फिर उसने क्या बोला भाई खाने में मेरे, आपने देखा हो कई सारे लोग क्या बोलते हैं ना, जैसे अगर उन्हें सलाद भी मंगाना होगा तो उसके लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया बढ़िया वर्ड्स का यूज़ करते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं भाई, इसको क्या है भाई, बहुत ज़्यादा उसे जानकारी इस बारे में, ठीक है, तो उसको हम क्या बोल देंगे, एपिक्योर। अच्छा, ये क्या है भाई, फूड और ड्रिंक को जो एंजॉय बहुत अच्छे से करता है, उसको बहुत अच्छे से मंगाता है, अरे भाई मुझे ये चाहिए ये चाहिए, बढ़िया डिस्क्रिप्शन दे करके, अरे बर्गर के ऊपर जो है जो आपका पिज़्ज़ा उसके ऊपर चीज़ डाल के बढ़िया अच्छे से उसका जो क्रक्स है ना उसको एकदम अच्छे से डाल के एकदम चकाचक करके लेके आना, ठीक है ना, उसको क्या बोल देंगे, एपिक्योर बोल देंगे, ठीक है। ऑलराइट, समझ में आ रहा है ना। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने रहा एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी क्या होता है, अच्छा मैंने अभी आपको एक बताया था एटिमोलॉजी, ठीक है ना, एटिमोलॉजी किससे था, वर्ड से था। तो ये एंटोमोलॉजी क्या हो जाएगा आपका, साइंटिफिक स्टडी ऑफ इंसेक्ट, यानी कि जो इंसेक्ट होते हैं ना उनकी स्टडी को हम क्या बोल देंगे, एंटोमोलॉजी। ये अंतर याद रखना, ये होता है एटिमोलॉजी और ये आपका एंटोमोलॉजी, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने एसेंट्रिक। एसेंट्रिक का मतलब होता है person who is considered by other people to be strange या फिर अनयूजुअल, यानी कि इसको ना आप जैसे आपने ना ग्रीफिन का नाम सुना होगा, ग्रीफिन पता है ना, Griffin scientist, the invisible scientist ना, जो इनविजिबल हो गया था। तो ये क्या था भाई, इसेंट्रिक था, यानी कि कोई जो पर्सन है ना उसके बारे में लोग एक तो ज़्यादा जानते ना हो, वो उनके लिए स्ट्रेंज हो और वो बहुत ही ज़्यादा फ्यूरियस हो, यानी कि इसका मतलब ना एक ये भी होता है इसेंट्रिक का मतलब फ्यूरियस टाइप का कोई पर्सन हो, ठीक है ना, उसको हम क्या बोल देंगे, देखो फ्यूरियस की स्पेलिंग होती है F U R I U F U R I O U S, ठीक है ना, ये होती है फ्यूरियस की स्पेलिंग। तो कोई फ्यूरियस हो या फिर उसके बारे में लोग बहुत कम जानते हो, बहुत ही अनयूजुअल टाइप का लगे आपको, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इसेंट्रिक बोल देते हैं, ठीक है ना। चलिए the eccentric scientist, ये पता है ना आपको, जो इनविजिबल साइंटिस्ट आप लोगों ने स्टोरी पढ़ी होगी, है ना, उसमें ग्रिफिन नाम था उसका साइंटिस्ट का। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने डिक्टेटरशिप। डिक्टेटरशिप आपको पता ही है भाई, हिटलर का सबसे बड़ा नाम है डिक्टेटरशिप में, है ना। तो डिक्टेटर क्या होता है, एक form of government by a ruler who has complete power over a country, specially one who has gained it using a military force, जिसने कि मिलिट्री फोर्स का यूज करके जो है पूरी गवर्नमेंट अपनी बना ली हो और पूरी कंट्री को, कंट्री के ऊपर क्या आ गई हो, उसकी पावर आ गई हो, है ना। जैसे हिटलर हो गया, फिर आपका अगर मैं बात करूँ तो मुशर्रफ, ठीक है ना, मुशर्रफ जो है पाकिस्तान का, आपको पता ही होगा, ये जो है पहले मिलिट्री लीडर, मिलिट्री का लीडर था, लेकिन फिर इसने पाकिस्तान के ऊपर पूरा अपना जो है पावर कर लिया था, ठीक है ना। चलिए खैर अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी आपको पता ही है अपने इंडिया में है, जहाँ पर सारे के सारे लोग क्या करते हैं, वोट करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, ठीक है ना, उसको हम क्या बोल देते हैं, democracy. For the people by the people, सबसे बढ़िया डेफिनेशन इसकी क्या है भाई, by the people for the people, है ना, और ये अपना फॉर द पीपल। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा कॉस्मोपॉलिटन। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब क्या होता है, person who has the experience of many different parts of the world, यानी कि कोई ऐसा पर्सन जिसको कि दुनिया के बहुत सारे पार्ट्स का एक्सपीरियंस हो, बहुत ज़्यादा वो घूमा हुआ हो, है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, कॉस्मोपॉलिटन। अच्छा, कॉस्मोपॉलिटन ना आपकी एक मैगजीन भी है। अब वो मैगजीन क्यों है, क्योंकि उस मैगजीन के अंदर ना दुनिया की कई सारी डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के ना बहुत सारे जगह के जो है उसमें इन्फॉर्मेशन रहती है, जगह जगह की दुनिया जहान की उसमें जो है बातें रहती हैं अलग अलग, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, कॉस्मोपॉलिटन। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा शॉफर। अच्छा, मैं थोड़ा सा पानी पीता हूँ वीडियो को पॉज करके। हम्म, तो देखो भाई शॉफर क्या हो जाएगा, one whose job is to drive a car specially for somebody rich, यानी कोई बहुत ज़्यादा अमीर है उसके लिए कोई कार चलाता है उसको हम क्या बोल देते हैं, शॉफर बोल देते हैं, ठीक है। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपके आ, देखो भाई नेक्स्ट वाला वर्ड अपने सामने ये रहा ब्रिटल। ब्रिटल का मतलब क्या होता है, हार्ड है लेकिन वो जल्दी ही टूट जाता है, ठीक है ना। जैसे कि आपका कोई ग्लास हो गया, ग्लास क्या है भाई, हार्ड है लेकिन उसको आप थोड़ा सा मोड़ोगे फिर वो टूट जाता है, ठीक है ना। मैं आपसे ग्लास की बात कर रहा हूँ जो आपका हार्ड ग्लास होता है, ठीक है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं कि भाई ब्रिटल हो जाता है ये आपका, ठीक है ना। क्लियर है ना, आपने बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी, वो देखने में तो बहुत ज़्यादा हार्ड है लेकिन आपने थोड़ा सा मोड़ा उनको तो वो क्या हो जाती है भाई, टूट जाती हैं। नेक्स्ट वाले वर्ड पे आते हैं बोहेमियन। बोहेमियन क्या होता है, देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है। A person who is involve with the arts, यानी कि कोई क्या हो भाई आर्ट से, आर्ट के साथ में इन्वॉल्व हो, who lives in very informal way without following accepted rules और बिहेवियर, यानी कि आपने यहाँ पर जो है कुछ रॉक स्टार्स को देखा होगा, ठीक है ना, रॉक स्टार मूवी को आपने देखा है ना, रॉक स्टार मूवी सबने देखी होगी। तो उसमें जो रणवीर सिंह था, रणवीर कपूर था, वो क्या करता है ना, वो सोसाइटी के रूल से नहीं रहता है, कभी वो कुछ भी कर रहा है उसका बिहेवियर बहुत ही ज़्यादा इनफॉर्मल रहता है, और वो आर्ट से रिलेटेड है, यानी कि वो अपना सिंगिंग करता है तो वो आर्ट ही होती है ना, सिंगिंग क्या होती है आपकी आर्ट ही होती है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, वो he was a type of bohemian. Alright, अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड आपका ये रहा।
बाइगोट। बाइगोट का मतलब क्या होता है? Person who has very strong या फिर अनरीजनेबल बिलीफ और opinion about race, religion, politics, who will not listen to accept to opinions of anyone who disagrees. अच्छा, इसका मतलब मैं आपको बताता हूँ ये क्या होता है आपका, एक तरीके से ऐसा पर्सन जो कि किसी की बात नहीं मानता, उसके अंदर ना एक तरीके से वो अंधभक्त हो चुका है किसी भी चीज़ का, ठीक है ना, उसको हम क्या बोल देते हैं, बाइकोट बोल देते हैं, ठीक है। अब जैसे कि उसने किसी चीज़ के ऊपर बिलीव कर दिया पहले से, ठीक है ना, उसका कोई बिलीफ है, और फिर अगर कोई उसे समझाता भी, कोई अच्छी बात भी बताता है कि यार भाई ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, लेकिन वो क्या करेगा, दूसरे की बात ही नहीं सुनेगा, ठीक है ना, अपनी ही बात हमेशा बताता रहेगा और हमेशा डिसएग्री करेगा, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो, ये रहा आपके सामने बिब्लियोग्राफी। बिब्लियोग्राफी का मतलब क्या होता है, लिस्ट ऑफ बुक्स और articles about a particular subject और बाई अ पर्टिकुलर ऑथर। अच्छा, जो बिब्लियोग्राफी होती है वो क्या होती है ना, ये बस बात को जरा ध्यान से देखना। जैसे कि एक लिस्ट ऑफ बुक्स है, ठीक है ना, लिस्ट ऑफ बुक है कोई, ठीक है ना, तो जैसे कि ये एक लिस्ट बना दी मैंने, अब इसके अंदर जितनी बुक्स है ना वो एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट की है। मैंने क्या बोला, मैथ्स, ठीक है ना। अगर मैं बात कर रहा हूँ मैथ्स के बारे में, तो ये जितनी भी यहाँ पर बुक्स है ना वो सारी की सारी बुक्स मैंने किसकी बुक्स की जो लिस्ट है उसमें सारी की सारी ये मैथ्स की बुक है, ठीक है ना। अब फिर मैंने क्या किया, यहाँ पर एक लिस्ट बना दी। इस लिस्ट में जो भी बुक्स है ना वो किसकी हैं, ये सारी की सारी बुक्स किसकी हैं भाई, शशि थरूर की हैं, ठीक है ना। शशि थरूर की सारी की सारी बुक्स हैं। एक है आपकी ऑफ डार्कनेस है, फिर कई सारी यहाँ पर बुक्स जो है शशि थरूर की रखी हुई है, ठीक है ना। तो उसको हम क्या बोल देंगे, बिब्लियोग्राफी। इस लिस्ट को हम क्या बोलेंगे भाई, इस लिस्ट को बोला जाता है बिब्लियोग्राफी, ठीक है ना। एक पर्टिकुलर आप क्या करो, एक सब्जेक्ट वाइज, एक पर्टिकुलर आप क्या करो, एक टैग के हिसाब से क्या करो भाई, इस सारी की सारी बुक्स को अरेंज कर लो, ठीक है ना। तो उसको हम क्या बोल देंगे, उस लिस्ट को बिब्लियोग्राफी बोल देंगे, ठीक है ना। अच्छा, अभी हो रहा है आपका पता है, अभी थ्री फिफ्टीन ए एम हो रहा है और मैं ये वीडियो आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है ना, सो that आप लोगों को टाइमली कल ये वीडियो मिल जाए। और मेरी हालत बहुत ख़राब हो चुकी है, अभी आपका मैंने करंट अफेयर वाली क्लास ली थी कुछ देर पहले और तबीयत मेरी ज़्यादा ठीक लग नहीं रही है, लेकिन फिर भी चल आपके लिए इतनी मेहनत करो तो एटलीस्ट आप लोग जो है इस चीज़ को समझो और अच्छे से चीज़ों को याद करो, ठीक है ना। लर्न करो इन सारी की सारी चीज़ों को और शेयर करो सेशंस को, ठीक है। चलो खैर अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने बैलेड। बैलेड का मतलब होता है सॉन्ग और poem that tells a story, ठीक है ना। एक सॉन्ग हो, पोएम हो, जिसके अंदर क्या हो कि स्टोरी बताई जा रही हो कहीं ना कहीं, ठीक है ना। इसका अगर मैं एग्जांपल देना चाहूँ तो आपने आल्हा उदल की स्टोरी सुनी होगी, ठीक है ना। किसकी सुनी होगी, आल्हा उदल, ठीक है ना। तो ये जो है आपकी स्टोरी कौन सी है, ये एक पोयम है, ये एक तरीके से सॉन्ग है, पोयम है, जिसमें कि पूरी पूरी कहानी डिपिक्ट करी जाती है, ठीक है ना। जैसे कि आपकी खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी, जिसमें पूरा का पूरा जो युद्ध का जो है आपका वर्णन किया गया है, ठीक है। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो भाई, <clears throat> नेक्स्ट वाला वर्ड है अपने पास एवियरी। एवियरी का मतलब होता है place where words are kept, यानी कि जहाँ पर आपकी जो वर्ड्स वगैरह हैं उनको रखा जाता है उसको हम क्या बोलते हैं, एवियरी बोलते हैं, ठीक है ना। अच्छा, एपियरी भी होता है फिर आपका एक एपियरी क्या होता है, जहाँ पर आपकी जो बीज होती है ना, बीज को जहाँ पर रखा जाता है, ठीक है। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो अपने सामने है ऑटोक्रेसी। ऑटोक्रेसी का मतलब क्या होता है, system of government of a country in which one person has complete power, यानी कि जहाँ पर पूरी की पूरी जो पावर है ना वो एक पर्सन के पास में, उसको हम क्या बोल देंगे, ऑटोक्रेसी बोल देंगे। अगले वाले वर्ड पर आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड हो जाएगा अथीज्म।
ठीक है। तो देखो अथीज्म का मतलब क्या होता है, the belief that God does not exist, यानी कि एक ऐसा हमें बिलीफ हो कि गॉड एग्जिस्ट ही नहीं करते। अच्छा ये मैंने आपको बताया ना, अथीस्ट होता है, अथीज्म होता है, तो ये क्या हो जाएगा, वही सेम चीज़ है। अगले वाले वर्ड पे आते हैं, ठीक है ना। अगला वाला वर्ड देखो एक्वेरियम। एक्वेरियम क्या होता है, आपको एक ग्लास टैंक जहाँ पर फिश और जो वाटर प्लांट है उनको रखा जाता है, ठीक है ना। तो ये आपको पता होगा एक्वेरियम, ठीक है ना। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला एपियरी। एपियरी देखो मैंने आपको पहले ही बता दिया, एपियरी क्या होता है, जहाँ पर आपकी बीज को रखा जाता है, ठीक है ना। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको ये पहले ही बता दिया था। एजेंडा, एजेंडा क्या होता है कि जैसे लेट से हम कोई चीज़, कोई मीटिंग होने वाली है, ठीक है ना, कोई मीटिंग होने वाली है, उस मीटिंग में जो भी अपना हम डिस्कस करने वाले हैं उसकी मैं क्या करूँ, एक लिस्ट बना लूँ, ठीक है ना। मैंने क्या किया, उसमें लिस्ट में एक, पहले डिस्कस, पहले मैंने डाल दिया कि अरे मुझे डिस्कस करना है कि जो अपने CHSL वाले बच्चे हैं उनको अभी क्या क्या पढ़ाना है। फिर मैंने उस मीटिंग में अपनी एक लिस्ट में पॉइंट बनाया कि इसके बाद में अपना अगला एग्जामिनेशन आएगा CGL टीयर 2 के वाले बच्चों का, तो उनके लिए कौन कौन सी क्लासेस अरेंज की जाएँ। फिर बात आएगी कि भाई क्या क्या पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड कैसे की जाए, है ना, पीडीएफ वगैरह की बात आ जाएगी। फिर आएगा बच्चों को कैसे क्या है, मोटिवेट वगैरह किया जाए, एक ये पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो सारे के सारे मैं पॉइंट्स बनाकर की मीटिंग में लेके जाऊंगा ना, ये क्या हो जाएगा, मेरा एजेंडा हो जाएगा, ठीक है ना। क्लियर है बात मेरी समझ में आ गई ना। चलो अगले वाला वर्ड आपका हो जाएगा कि अकॉम्प्लिश। अकॉम्प्लिश का मतलब क्या होता है, अकॉम्प्लिश, ठीक है ना। ये क्या आपका अकॉम्प्लिस है, एक होता है अकॉम्प्लिश, ठीक है ना। अकॉम्प्लिश होता है कोई चीज़ अचीव करना, और ये आपका अकॉम्प्लिस, ठीक है ना। अकॉम्प्लिस क्या होता है, person who helps another to commit a crime, यानी कि कोई क्राइम करने में कोई इसकी हेल्प करे या फिर कुछ गलत करने में, ठीक है ना। ये बात हमेशा याद रखना, जो अकॉम्प्लिस होता है ना, ये पार्टनर होता है, पार्टनर इन, इसको अगर मैं शॉर्ट में बोलना चाहूँ पार्टनर इन क्राइम, ठीक है ना। कोई भी क्राइम में या फिर किसी रॉन्ग चीज़ में आपका कोई पार्टनर, उसको हम क्या बोल देंगे, अकॉम्प्लिस है वो आपका, ठीक है। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। अच्छा ये हमेशा क्राइम के लिए यूज होगा, ठीक है ना, इस बात को याद रखना। अबॉलिश, अबॉलिश क्या होता है, formally put an end to a system या फिर प्रैक्टिस या फिर इंस्टीट्यूशन, यानी किसी चीज़ को आप क्या करो भाई, अबॉलिश कर दो कंप्लीटली, यानी कोई आपकी प्रैक्टिस चल रही है, कोई इंस्टीट्यूशन है या फिर कोई आपका सिस्टम चल रहा था, उसको आप कंप्लीटली हटा दो, उसको आप फॉर्मली एंड कर दो उस पर। फॉर्मली, फॉर्मली का मतलब क्या होता है, आप उसको ऑफिशियली क्या करें भाई, एंड कर दें, ठीक है ना। चलिए जैसे कि आपका अबॉलिश, अबॉलिशमेंट ऑफ सती प्रथा हो चुका है, ठीक है ना, यानी कि वो आपका कंप्लीटली अब क्या है, बंद हो चुकी है सती प्रथा, ठीक है ना। अगले वाले वर्ड पर आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने जीनोफेबिया। जीनोफोबिया, जीनोफोबिया होता है कि जो भी लोग अपने दूसरे कंट्री से आ रहे हैं ना, उनका आपको डर हो। लेट से आप कहीं घूमने जा रहे हो और आपके सामने कोई अफ्रीकन पर्सन आ जाए या फिर आपके सामने कोई ब्रिटिश का पर्सन आ जाए, ठीक है ना, आपको कोई, कोई और फॉरेन पर्सन आ जाए अदर कंट्री का, आपको उसे देख करके बहुत ज़्यादा डर लगने लग जाए, ठीक है ना, उसको हम क्या बोल देंगे, जीनोफोबिया बोल देंगे, ठीक है। अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड देखो अपने पास में थियोक्रेसी। थियोक्रेसी का मतलब होता है कोई रिलीजियस लीडर्स क्या करें भाई, गवर्नमेंट को चलाने लग जाए, ठीक है ना। और ये बहुत ज़्यादा हुआ भी है, बहुत पहले क्या होता था ना, जो आपके पोप्स वगैरह है ना भाई, एक पूरी की पूरी कंट्री को चला रहे होते थे, ठीक है ना। तो अगर मैं आपसे अभी बात करूँ वेटिकन सिटी, वेटिकन सिटी में जो पूरी बात चलती है ना वो पोप्स की ही चलती है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपकी थियोक्रेसी। अच्छा देखो थियो मैंने आपको बताया है ना, थियो किससे रिलेटेड होता है, गॉड से होता है, गॉड से या फिर आपका रिलीजन से या फिर आपके रिलीजियस लीडर्स हो गए, इनसे आपका वर्ड ये रिलेटेड होता है, कौन सा, थियो, ठीक है ना। चलो अगले वाले वर्ड पे आते हैं।
नेक्स्ट वाला वर्ड है सोनेट। अच्छा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से इसको याद रखना ध्यान से, ठीक है ना। एक पोयम जिसमें कितनी लाइन्स हो भाई, 14 लाइन्स हो और हर लाइन में क्या हो, 10 सिलेबल हो, ठीक है ना। 14 लाइन हो, हर लाइन में 10 सिलेबल हो और उसका क्या हो, एक राइम अलग से बन रहा हो, ठीक है ना, एक फिक्स्ड पैटर्न ऑफ राइम हो, ठीक है ना। उसको हम क्या बोलते हैं, सोनेट बोलते हैं, ठीक है। एक तो बैलेड होता है जिसमें कि आपका क्या एक सॉन्ग या ऐसी स्टोरी, एक सॉन्ग हो या ऐसी पोयम हो जिसमें कि एक स्टोरी हो, ठीक है ना। और फिर होता है एक बैलेड, एक होता है आपका सोनेट। सोनेट में क्या होता है, एक पोयम होती है जिसमें कि फोर्टीन लाइन्स और हर लाइन में कितने सिलेबल, टेन सिलेबल, ठीक है ना, और राइम जरूर करती है ये, ठीक है ना। अगले वाले अगले वाले वर्ड पर आते हैं। ये देखो नेक्स्ट वाला वर्ड है अपने पास में सेक्रिलेज। सेक्रिलेज का मतलब क्या होता है, an act of treating a holy thing और प्लेस विदाउट रिस्पेक्ट, ठीक है ना। तो ये जो है सेक्रिलेज, आपने देखो कुछ लोग क्या करते हैं भाई, डिसरिस्पेक्ट करते हैं किसी होली प्लेस की, ठीक है ना। लेकिन लेकिन ये बहुत ही गलत बात होती है, आप किसी, किसी के भी आपको होली प्लेस को जो है डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। हमेशा आपको रिस्पेक्ट दिखाना चाहिए किसी की, क्योंकि जो है ना लोगों का बिलीफ वहाँ से जुड़ा हुआ है, लोगों की भावनाएँ हैं वहाँ पर, ठीक है ना। तो ये होता है सेक्रिलेज। अगले वाले वर्ड पर आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपका रेटिसेंट। रेटिसेंट का मतलब क्या होता है ना, unwilling to tell people about things या फिर वन हु स्पीक्स लेस, यानी कि जो बहुत कम बोलता है, अल्पभाषी होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, रेटिसेंट। यानी कि अपनी जो उसकी इमोशंस होते हैं ना, वो अपने इमोशंस को भी क्या करता है, दिखा नहीं पाता है अपने अच्छे से, ठीक है ना। यानी कि उसे बोलना ज़्यादा आता ही नहीं है, अपने जो इमोशंस है उनको उसको भी वो क्या एक्सप्रेस अच्छे से कर नहीं पाता है, ठीक है ना। उसको हम क्या बोल देंगे, रेटिसेंट बोल देते हैं, ठीक है ना। तो अगले वाले वर्ड पे आते हैं और यहाँ पर आपका 321 हो गया है। चलिए नेक्स्ट वाला 321 एम हो गया और मुझे कंप्लीटली अभी नींद आ रही है। और आपके वर्ड कितने बचे हैं, ये आपका नाइन्टी सेवन्थ वर्ड चल रहा है, ठीक है ना। और तीन वर्ड हैं, फिर हम सेशन को खत्म करेंगे। चलिए रेड टेपिज्म क्या होता है आपका, देखो रेड टेपिज्म होता है the practice of requiring excessive paper work and tedious procedure before official action can be considered या फिर कंप्लीटेड। अच्छा अब देखो अगर मैं हिंदी में बोलना चाहूँ तो ये होता है आपका लाल फीताशाही, ठीक है ना, हिंदी वर्ड है, बस इसका मैं आपको भी समझाऊंगा पूरा ये होता क्या है। अच्छा लेट से अगर आपको क्या करना हो, आ, कोई गांव है वहाँ पर कोई वेल बनना हो, ठीक है ना। अब अगर ये वेल बनना होता है ना, इसके पीछे बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन होता है, ठीक है ना। आपको दुनिया जहान का क्या करना पड़ेगा, डॉक्यूमेंटेशन कराना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा पेपर वर्क करना पड़ेगा, प्रोसीजर बहुत लंबे लंबे होंगे। फिर उसके बाद में जो आप, जो आपका ऑफिशियल एक्शन है ना, और वो जब कंप्लीट हो गया फिर कंसिडर करा जाएगा, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। लमसम आपको यहाँ पर सिक्स से सेवन मंथ तो बहुत आराम से लग जाते हैं, नॉर्मल होता है ये, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम क्या बोलते हैं, रेड टेपिज्म, यानी कि यहाँ पर जो पेपर वर्क बहुत ज़्यादा है, ऑफिशियल पेपर वर्क दुनिया जहान का है, ठीक है ना। काम भी नहीं है इतना, तो जितना ज़्यादा यहाँ पर पेपर वर्क आपको करना पड़ेगा, ठीक है। उसको हम क्या बोलते हैं, रेड टेपिज्म बोलते हैं। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है फिलोलॉजी। फिलोलॉजी का मतलब होता है the scientific study of the development of language of a particular language, ठीक है ना। यानी कोई आपकी लैंग्वेज या फिर कोई पर्टिकुलर लैंग्वेज है, अच्छा ये ना ऑफ अ पर्टिकुलर रीजन होता है, ठीक है ना। किसी पर्टिकुलर रीजन की कोई लैंग्वेज है, उसकी आप क्या करो, साइंटिफिक स्टडी करो, उसको हम क्या बोल देंगे, फाइलोलॉजी बोल देंगे, ठीक है ना। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला वर्ड है आपके सामने पेडेंट। पेडेंट का मतलब क्या है, person who pays more attention to formal rules और बुक्स लर्निंग then they merit, ठीक है ना।
अच्छा, कुछ लोग आपने देखे होंगे जो लोग ना अटेंशन बहुत देते हैं, जो आपकी फॉर्मल रूल्स हैं, बुक्स हैं, इंस्टीड ऑफ दैट कि वो उसे लर्न करें, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा आपका, पेडेंट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि उसको एक्सपेरिमेंटल तरीके से देखने से ज़्यादा उसको क्या करते हैं, वो रटने पे ज़्यादा बिलीव रखते हैं, ठीक है। ओड, ओड क्या हो जाएगा आपका, poem that speaks to a person या thing that celebrates a special event, ठीक है ना। ओड क्या होता है, एक पोएम होती है जो कि एक पर्सन या थिंग के बारे में बताती है जो कि स्पेशल इवेंट आपका कर रहा होता है, ठीक है। ये होता है आपका ओड। चलिए अगले वाले वर्ड पे आते हैं। नेक्स्ट वाला, ये देखो नेक्स्ट वाला वर्ड आपके सामने ये रहा, न्यूमिस्मेटिस्ट। अच्छा ये देखो मैंने आपको बताया था ना न्यूमिस्मेटिस्ट क्या होता है आपका, जो यहाँ पर एक कॉइन्स को जो है, या कॉइन्स हो या फिर आपके मेडल्स होते हैं ना, उनको कलेक्ट करता है या फिर स्टडी करता है। अच्छा ये बात मुझे पता है, कॉइन्स सबको पता होगा, लेकिन ये मेडल्स वाली बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है ना। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया वन हु कलेक्ट्स मेडल्स, ठीक है ना, वन हु कलेक्ट्स मेडल्स, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, न्यूमिस्मेटिस्ट ही होगा, ठीक है ना। इस बात को भी क्या रखेंगे आप लोग, याद रखेंगे, ठीक है ना। अच्छा फिलाटेलिस्ट कौन था, फिलाटेलिस्ट था जो कि स्टाम्प को इकट्ठा करता है, ठीक है। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, जो वर्ड है अपना, आ, अरे वाह, चलो सारे के सारे जो है आपके हंड्रेड वर्ड जो है यहाँ पर फिनिश हो गए हैं। हंड्रेड जो आपको मुझे वन वर्ड कराने थे इंपॉर्टेंट, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन जो आपके जो है इससे बहुत ज़्यादा रिपीटेड देखने को मिले हैं, एट से नाइन टाइम्स अभी तक ये आपके रिपीट हो चुके हैं SSC में, तो चांसेस हैं आपके बहुत ज़्यादा रिपीट होंगे, ठीक है ना। अभी आप अगर सीजीएल को उठाकर देखोगे ट्वेंटी नाइनटीन वाला, तो उसमें भी आपको यहाँ से जो है रिपीटेड वर्ड मिलेंगे, ठीक है ना। तो खैर सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। Thank you so much, God bless you all, take care, bye bye. और सेशन को लाइक करें, शेयर करें, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, और यहाँ पर जो आपका बेल आइकन होता है, बेल आइकन को भी प्रेस कर दो, ठीक है ना। ऐसा होता है ना बेल आइकन आपका, मेरी आर्ट अच्छी नहीं है बिल्कुल भी, देखो ऐसा बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना फटाफट से, और सेशन को शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है आपको पता है, एक सेशन को प्रिपेयर करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। एंड मेरी तो इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो रखी है, लेकिन तभी आपके लिए मैं लगातार सेशंस को दे रहा हूँ, सो दैट आपका जो पेपर है एक बार अच्छा चला जाए, है ना। मुझे आप लोगों से रिजल्ट चाहिए, एक इस बात को समझो, ठीक है ना, तभी मैं इतनी मेहनत दिखा रहा हूँ। ऑल राइट, खैर thank you so much, God bless you all, अच्छे से पढ़ाई करो एंड बाय बाय।